यहोशू अध्याय एक से चौबीस। अध्याय एक। यहोशू को परमेश्वर की आज्ञा। एक यहोवा के दास मूसा की मृत्यु के बाद यहोवा ने उसके सेवक यहोशू से जो नून का पुत्र था कहा, तू मेरा दास मूसा मर गया है, इसलिए अब तू उठ, कमर बाँध और इस सारी प्रजा समेत यरदन पार होकर उस देश को जा जिसे मैं उनको अर्थात इस्राएलियों को देता हूँ। तीन उस वचन के अनुसार जो मैंने मूसा से कहा, अर्थात जिस जिस स्थान पर तुम पाँव धरोगे वह सब मैं तुम्हें दे देता हूँ। चार जंगल और उस लबानोन से लेकर परात महान तक और सूर्यास्त की ओर महासमुद्र तक हित्तियों का सारा देश तुम्हारा भाग ठहरेगा। पाँच तेरे जीवन भर कोई तेरे सामने ठहर न सकेगा, जैसे मैं मूसा के संग रहा वैसे ही तेरे संग भी रहूँगा, और न तो मैं तुझे धोखा दूँगा और न तुझको छोड़ूँगा। छह इसलिए हियाव बांधकर दृढ़ हो जा, क्योंकि जिस देश के देने की शपथ मैंने इन लोगों के पूर्वजों से खाई थी उसका अधिकारी तू इन्हें करेगा। सात इतना हो कि तू हियाव बांधकर और बहुत दृढ़ होकर जो व्यवस्था मेरे दास मूसा ने तुझे दी है उन सब के अनुसार करने में चौकसी करना, और उससे न तो दाहिने मुड़ना और न बाएँ, तब जहाँ जहाँ तू जाएगा वहाँ वहाँ तेरा काम सफल होगा। आठ व्यवस्था की यह पुस्तक तेरे चित्त से कभी न उतरने पाए, इसी में दिन रात ध्यान दिए रहना, इसलिए कि जो कुछ उसमें लिखा है उसके अनुसार करने की तू चौकसी करे, क्योंकि ऐसा ही करने से तेरे सब काम सफल होंगे और तू प्रभावशाली होगा। नाइन क्या मैंने तुझे आज्ञा नहीं दी? हियाव बाँध कर दृढ़ हो जा, भय न खा, और तेरा मन कच्चा न हो, क्योंकि जहाँ जहाँ तू जाएगा वहाँ वहाँ तेरा परमेश्वर यहोवा तेरे संग रहेगा। यहोशू का लोगों को आदेश देना। दस तब यहोशू ने प्रजा के सरदारों को यह आज्ञा दी। ग्यारह छावनी में इधर उधर जाकर प्रजा के लोगों को यह आज्ञा दो कि अपने अपने लिए भोजन तैयार कर रखो, क्योंकि तीन दिन के भीतर तुमको इस यरदन के पार उतरकर उस देश को अपने अधिकार में लेने के लिए जाना है जिसे तुम्हारा परमेश्वर यहोवा तुम्हारे अधिकार में देने वाला है। बारह फिर यहोशू ने रूबेनियों, गादियों और मनश्शे के आधे गोत्र के लोगों से कहा, तेरह जो बात यहोवा के दास मूसा ने तुमसे कही थी कि तुम्हारा परमेश्वर यहोवा तुम्हें विश्राम देता है और यही देश तुम्हें देगा, उसकी सुधि करो। चौदह तुम्हारी स्त्रियाँ, बाल बच्चे और पशु तो इस देश में रहे जो मूसा ने तुम्हें यरदन के इसी पार दिया, परंतु तुम जो शूरवीर हो पांति बांधे हुए अपने भाइयों के आगे आगे पार उतर चलो और उनकी सहायता करो। पंद्रह और जब यहोवा उनको ऐसा विश्राम देगा जैसा वह तुम्हें दे चुका है, और वे भी तुम्हारे परमेश्वर यहोवा के दिए हुए देश के अधिकारी हो जाएँगे, तब तुम अपने अधिकार के देश में, जो यहोवा के दास मूसा ने यरदन के इस पार सूर्योदय की ओर तुम्हें दिया है, लौटकर इसके अधिकारी होगे। सोलह तब उन्होंने यहोशू को उत्तर दिया, जो कुछ तूने हमें करने की आज्ञा दी है वह हम करेंगे, और जहाँ कहीं तू हमें भेजे वहाँ हम जाएँगे।
सत्रह जैसे हम सब बातों में मूसा की मानते थे वैसे ही तेरी भी माना करेंगे, इतना हो कि तेरा परमेश्वर यहोवा जैसा मूसा के संग रहता था वैसा ही तेरे संग भी रहे। अठारह कोई क्यों न हो जो तेरे विरुद्ध बलवा करे, और जितनी आज्ञाएँ तू दे उनको न माने, तो वह मार डाला जाएगा। परंतु तू दृढ़ और हियाव बांधे रह। अध्याय दो। यरीहो का भेद लिया जाना। एक तब नून के पुत्र यहोशू ने दो भेदियों को शित्तीम से चुपके से भेज दिया और उनसे कहा, जाकर उस देश और यरीहो को देखो। तुरंत वे चल दिए और राहाब नामक किसी वेश्या के घर में जाकर सो गए। दो तब किसी ने यरीहो के राजा से कहा, आज की रात कई एक इजरायली हमारे देश का भेद लेने को यहाँ आए हुए हैं। तीन तब यरीहो के राजा ने राहाब के पास यूँ कहला भेजा, जो पुरुष तेरे यहाँ आए हैं उन्हें बाहर ले आ, क्योंकि वे सारे देश का भेद लेने को आए हैं। चार उस स्त्री ने दोनों पुरुषों को छिपा रखा और इस प्रकार कहा, मेरे पास कई पुरुष आए तो थे, परंतु मैं नहीं जानती कि वे कहाँ के थे। पांच और जब अंधेरा हुआ और फाटक बंद होने लगा, तब वे निकल गए, मुझे मालूम नहीं कि वे कहाँ गए, तुम फुर्ती करके उनका पीछा करो तो उन्हें जा पकड़ोगे। छह उसने उनको घर की छत पर चढ़ाकर सनई की लकड़ियों के नीचे छिपा दिया था जो उसने छत पर सजा कर रखी थी। सातवें पुरुष तो यरदन का मार्ग ले उनकी खोज में घाट तक चले गए, और ज्यों ही उनको खोजने वाले फाटक से निकले त्यों ही फाटक बंद किया गया। आठ ये लेटने न पाए थे कि वह स्त्री छत पर इनके पास जाकर नौ इन पुरुषों से कहने लगी, मुझे तो निश्चय है कि यहोवा ने तुम लोगों को ये देश दिया है, और तुम्हारा भय हम लोगों के मन में समाया है, और इस देश के सब निवासी तुम्हारे कारण घबरा रहे हैं। दस क्योंकि हमने सुना है कि यहोवा ने तुम्हारे मिस्र से निकलने के समय तुम्हारे सामने लाल समुद्र का जल सुखा दिया, और तुम लोगों ने सीहोन और ओग नामक यरदन पार रहने वाले एमोरियों के दोनों राजाओं का सत्यानाश कर डाला है। ग्यारह और यह सुनते ही हमारा मन पिघल गया, और तुम्हारे कारण किसी के जी में जी न रहा, क्योंकि तुम्हारा परमेश्वर यहोवा ऊपर के आकाश का और नीचे की पृथ्वी का परमेश्वर है। बारह अब मैंने जो तुम पर दया की है, इसलिए मुझसे यहोवा की शपथ खाओ कि तुम भी मेरे पिता के घराने पर दया करोगे, और इसका सच्चा चिन्ह मुझे दो। तेरह कि तुम मेरे माता पिता, भाइयों और बहनों को, और जो कुछ उनका है उन सबों को भी जीवित रख छोड़ो, और हम सबों का प्राण मरने से बचाओगे। चौदह तब उन पुरुषों ने उससे कहा, यदि तू हमारी यह बात किसी पर प्रकट न करे, तो तुम्हारे प्राण के बदले हमारा प्राण जाए, और जब यहोवा हमको ये देश देगा, तब हम तेरे साथ कृपा और सच्चाई से बर्ताव करेंगे। पंद्रह तब राहाब जिसका घर शहरपनाह पर बना था, और वह वहीं रहती थी, उसने उनको खिड़की से रस्सी के बल उतार के नगर के बाहर कर दिया। सोलह और उसने उनसे कहा, पहाड़ को चले जाओ, ऐसा न हो कि खोजने वाले तुमको पाएं, इसलिए जब तक तुम्हारे खोजने वाले लौट न आए तब तक, अर्थात तीन दिन वहीं छिपे रहना, उसके बाद अपना मार्ग लेना।
सत्रह उन्होंने उससे कहा, जो शपथ तूने हमको खिलाई है उसके विषय में हम तो निर्दोष रहेंगे। अठारह सुन, जब हम लोग इस देश में आएँगे, तब जिस खिड़की से तूने हमको उतारा है उसमें यही लाल रंग के सूत की डोरी बाँध देना, और अपने माता पिता, भाइयों, वरन अपने पिता के सारे घराने को इसी घर में अपने पास इकट्ठा कर रखना। उन्नीस तब जो कोई तेरे घर के द्वार से बाहर निकले, उसके खून का दोष उसी के सिर पड़ेगा, और हम निर्दोष ठहरेंगे, परंतु यदि तेरे संग घर में रहते हुए किसी पर किसी का हाथ पड़े, तो उसके खून का दोष हमारे सिर पर पड़ेगा। बीस फिर यदि तू हमारी यह बात किसी पर प्रकट करे, तो जो शपथ तूने हमको खिलाई है उससे हम स्वतंत्र ठहरेंगे। इक्कीस उसने कहा, तुम्हारे वचनों के अनुसार हो। तब उसने उनको विदा किया, और वे चले गए, और उसने लाल रंग की डोरी को खिड़की में बाँध दिया। बाईस वे जाकर पहाड़ पर पहुँचे, और वहाँ खोजने वालों के लौटने तक, अर्थात तीन दिन तक रहे, और खोजने वाले उनको सारे मार्ग में ढूंढते रहे और कहीं न पाया। तेईस तब वे दोनों पुरुष पहाड़ से उतरे, और पार जाकर नून के पुत्र यहोशू के पास पहुंचकर जो कुछ उन पर बीता था उसका वर्णन किया। चौबीस और उन्होंने यहोशू से कहा, नी संदेह यहोवा ने वह सारा देश हमारे हाथ में कर दिया है, फिर इसके सिवाय उसके सारे निवासी हमारे कारण घबरा रहे हैं। अध्याय तीन। इस्राएलियों का यरदन पार करना। वन यहोशू सवेरे उठा, और सब इस्राएलियों को साथ ले शित्तीम से कूचकर यरदन के किनारे आया, और वे पार उतरने से पहले वहीं टिक गए। दो और तीन दिन के बाद सरदारों ने छावनी के बीच जाकर तीन प्रजा के लोगों को यह आज्ञा दी, जब तुमको अपने परमेश्वर यहोवा की वाचा का संदूक और उसे उठाए हुए लेविया याजक भी देख पड़े, तब अपने स्थान से कूच करके उसके पीछे पीछे चलना। चार परंतु उसके और तुम्हारे बीच में दो हजार हाथ के लगभग अंतर रहे, तुम संदूक के निकट न जाना, ताकि तुम देख सको कि किस मार्ग से तुमको चलना है, क्योंकि अब तक तुम इस मार्ग पर होकर नहीं चले। पांच फिर यहोशू ने प्रजा के लोगों से कहा, तुम अपने आप को पवित्र करो, क्योंकि कल के दिन यहोवा तुम्हारे मध्य में आश्चर्यकर्म करेगा। छह तब यहोशू ने याजकों से कहा, वाचा का संदूक उठाकर प्रजा के आगे आगे चलो। तब वे वाचा का संदूक उठाकर आगे आगे चले। सात तब यहोवा ने यहोशू से कहा, आज के दिन से मैं सब इस्राएलियों के सम्मुख तेरी प्रशंसा करना आरंभ करूंगा, जिससे वे जान ले कि जैसे मैं मूसा के संग रहता था वैसे ही मैं तेरे संग भी हूँ। आठ और तू वाचा के संदूक के उठाने वाले याजकों को यह आज्ञा दे, जब तुम यरदन के जल के किनारे पहुंचो, तब यरदन में खड़े रहना। नाइन तब यहोशू ने इस्राएलियों से कहा, पास आकर अपने परमेश्वर यहोवा के वचन सुनो। दस और यहोशू कहने लगा, इससे तुम जान लोगे कि जीवित ईश्वर तुम्हारे मध्य में है, और वह तुम्हारे सामने से नी संदेह कनानियों, हित्तियों, हिब्बियों, परिज्जियों, गिरगाशियों, एमोरियों और यबूसियों को उनके देश में से निकाल देगा।
ग्यारह सुनो, पृथ्वी भर के प्रभु की वाचा का संदूक तुम्हारे आगे आगे यरदन में जाने पर है। बारह इसलिए अब इस्राएल के गोत्रों में से बारह पुरुषों को चुन लो, वे एक एक गोत्र में से एक पुरुष हो। तेरह और जिस समय पृथ्वी भर के प्रभु यहोवा की वाचा का संदूक उठाने वाले याजकों के पांव यरदन के जल में पड़ेंगे, उस समय यरदन का ऊपर से बहता हुआ जल थम जाएगा और ढेर होकर ठहरा रहेगा। चौदह इसलिए जब प्रजा के लोगों ने अपने डेरों से यरदन पार जाने को कूच किया और याजक वाचा का संदूक उठाए हुए प्रजा के आगे आगे चले, पंद्रह और संदूक के उठाने वाले यरदन पर पहुंचे और संदूक के उठाने वाले याजकों के पांव यरदन तीर के जल में डूब गए। यरदन का जल तो कटनी के समय के सब दिन अपने तट के ऊपर ऊपर बहा करता है। सोलह तब जो जल ऊपर की ओर से बहा आता था वह बहुत दूर, अर्थात आदाम नगर के पास जो सारतान के निकट है, रुककर एक ढेर हो गया और दीवार सा उठा रहा, और जो जल अराबा का ताल जो खारा ताल भी कहलाता है, उसकी ओर बहा जाता था, वह पूरी रीति से सूख गया और प्रजा के लोग यरीहो के सामने पार उतर गए। सत्रह और याजक यहोवा की वाचा का संदूक उठाए हुए यरदन के बीचों बीच पहुंचकर स्थल पर स्थिर खड़े रहे, और सब इजरायली स्थल ही स्थल पार उतरते रहे। अंत में उस सारी जाति के लोग यरदन पार हो गए। अध्याय चार। स्मृति के बारह पत्थर। एक जब उस सारी जाति के लोग यरदन के पार उतर चुके, तब यहोवा ने यहोशू से कहा, टू प्रजा में से बारह पुरुष, अर्थात गोत्र पीछे एक एक पुरुष को चुनकर यह आज्ञा दे। थ्री तुम यरदन के बीच में, जहां याजकों ने पांव धरे थे वहां से बारह पत्थर उठाकर अपने साथ पार ले चलो, और जहां आज की रात पड़ाव होगा वहीं उनको रख देना। चार तब यहोशू ने उन बारह पुरुषों को, जिन्हें उसने इस्राएलियों के प्रत्येक गोत्र में से छांट कर ठहरा रखा था, पांच बुलवाकर कहा, तुम अपने परमेश्वर यहोवा के संदूक के आगे यरदन के बीच में जाकर इस्राएलियों के गोत्रों की गिनती के अनुसार एक एक पत्थर उठाकर अपने अपने कंधे पर रखो। छह जिससे ये तुम लोगों के बीच चिन्ह ठहरे, और आगे को जब तुम्हारे बेटे ये पूछें, इन पत्थरों का क्या मतलब है, सात तब तुम उन्हें यह उत्तर दो कि यरदन का जल यहोवा की वाचा के संदूक के सामने से दो भाग हो गया था, क्योंकि जब वह यरदन पार आ रहा था तब यरदन का जल दो भाग हो गया। अतः वे पत्थर इस्राएल को सदा के लिए स्मरण दिलाने वाले ठहरेंगे। आठ यहोशू की इस आज्ञा के अनुसार इस्राएलियों ने किया, जैसा यहोवा ने यहोशू से कहा था वैसा ही उन्होंने इस्राएली गोत्रों की गिनती के अनुसार बारह पत्थर यरदन के बीच में से उठा लिए और उनको अपने साथ ले जाकर पड़ाव में रख दिया। नौ और यरदन के बीच, जहां याजक वाचा के संदूक को उठाए हुए अपने पांव धरे थे, वहां यहोशू ने बारह पत्थर खड़े कराए, वे आज तक वहीं पाए जाते हैं। दस और याजक संदूक उठाए हुए उस समय तक यरदन के बीच खड़े रहे जब तक वे सब बातें पूरी न हो चुकी जिन्हें यहोवा ने यहोशू को लोगों से कहने की आज्ञा दी थी। तब सब लोग फुर्ती से पार उतर गए। ग्यारह और जब सब लोग पार उतर चुके, तब याजक और यहोवा का संदूक भी उनके देखते पार हुए।
बारह और रूबेनी, गादी और मनश्शे के आधे गोत्र के लोग मूसा के कहने के अनुसार इस्राएलियों के आगे पांति बांधे हुए पार गए। तेरह अर्थात कोई चालीस हजार पुरुष युद्ध के हथियार बांधे हुए संग्राम करने के लिए यहोवा के सामने पार उतरकर यरीहो के पास के अराबा में पहुंचे। चौदह उस दिन यहोवा ने सब इस्राएलियों के सामने यहोशू की महिमा बढ़ाई, और जैसे वे मूसा का भय मानते थे वैसे ही यहोशू का भी भय उसके जीवन भर मानते रहे। पंद्रह तब यहोवा ने यहोशू से कहा, सोलह साक्षी का संदूक उठाने वाले याजकों को आज्ञा दे कि यरदन में से निकल आएं। सत्रह तो यहोशू ने याजकों को आज्ञा दी, यरदन में से निकल आओ। अठारह और ज्यों ही यहोवा की वाचा का संदूक उठाने वाले याजक यरदन के बीच में से निकल आए और उनके पांव स्थल पर पड़े, त्यों ही यरदन का जल अपने स्थान पर आया और पहले के समान तटों के ऊपर फिर बहने लगा। उन्नीस पहले महीने के दसवें दिन को प्रजा के लोगों ने यरदन में से निकलकर यरीहो की पूर्वी सीमा पर गिलगाल में अपने डेरे डाले। बीस और जो बारह पत्थर यरदन में से निकाले गए थे, उनको यहोशू ने गिलगाल में खड़े किए। इक्कीस तब उसने इस्राएलियों से कहा, आगे को जब तुम्हारे बाल बच्चे अपने अपने पिता से यह पूछें, इन पत्थरों का क्या मतलब है? बाईस तब तुम ये कहकर उनको बताना, इस्राएली यरदन के पार स्थल ही स्थल चले आए थे। तेईस क्योंकि जैसे तुम्हारे परमेश्वर यहोवा ने लाल समुद्र को हमारे पार हो जाने तक हमारे सामने से हटाकर सूखा रखा था, वैसे ही उसने यरदन का भी जल तुम्हारे पार हो जाने तक तुम्हारे सामने से हटाकर सूखा रखा। चौबीस इसलिए कि पृथ्वी के सब देशों के लोग जान लें कि यहोवा का हाथ बलवंत है, और तुम सर्वदा अपने परमेश्वर यहोवा का भय मानते रहो। अध्याय पाँच। इस्राएलियों का खतना किया जाना और फसह मानना। एक जब यरदन के पश्चिम की ओर रहने वाले एमोरियों के सब राजाओं ने और समुद्र के पास रहने वाले कनानियों के सब राजाओं ने ये सुना कि यहोवा ने इस्राएलियों के पार होने तक उनके सामने से यरदन का जल हटाकर सूखा रखा है, तब इस्राएलियों के डर के मारे उनका मन घबरा गया और उनके जी में जीना रहा। दो उस समय यहोवा ने यहोशू से कहा, चकमक की छुरियां बनवाकर दूसरी बार इस्राएलियों का खतना करा दे। तीन तब यहोशू ने चकमक की छुरियां बनवाकर खलड़ियां नामक टीले पर इस्राएलियों का खतना कराया। चार और यहोशू ने जो खतना कराया, इसका कारण यह है कि जितने युद्ध के योग्य पुरुष मिस्र से निकले थे वे सब मिस्र से निकलने पर जंगल के मार्ग में मर गए थे। पांच जो पुरुष मिस्र से निकले थे उन सब का तो खतना हो चुका था, परंतु जितने उनके मिस्र से निकलने पर जंगल के मार्ग में उत्पन्न हुए उनमें से किसी का खतना न हुआ था। छह क्योंकि इजरायली तो चालीस वर्ष तक जंगल में फिरते रहे, जब तक उस सारी जाति के लोग, अर्थात जितने युद्ध के योग्य लोग मिस्र से निकले थे वे नष्ट न हो गए, क्योंकि उन्होंने यहोवा की न मानी थी। इसलिए यहोवा ने शपथ खाकर उनसे कहा था कि जो देश मैंने तुम्हारे पूर्वजों से शपथ खाकर तुम्हें देने को कहा था, और उसमें दूध और मधु की धाराएं बहती हैं, वह देश मैं तुमको नहीं दिखाने का।
सात तो उन लोगों के पुत्र जिनको यहोवा ने उनके स्थान पर उत्पन्न किया था, उनका खतना यहोशू से कराया, क्योंकि मार्ग में उनके खतना न होने के कारण वे खतना रहित थे। आठ और जब उस सारी जाति के लोगों का खतना हो चुका, तब वे चंगे हो जाने तक अपने अपने स्थान पर छावनी में रहे। नाइन तब यहोवा ने यहोशू से कहा, तुम्हारी नामधराई जो मिस्रियों में हुई है उसे मैंने आज दूर की है। इस कारण उस स्थान का नाम आज के दिन तक गिलगाल पड़ा है। दस इसलिए इजरायली गिलगाल में डेरे डाले रहे, और उन्होंने यरीहो के पास के अराबा में पूर्णमासी की संध्या के समय फसह माना। ग्यारह और फसल के दूसरे दिन वे उस देश की उपज में से अखमीरी रोटी और उसी दिन से भुना हुआ दाना भी खाने लगे। बारह और जिस दिन वे उस देश की उपज में से खाने लगे, उसी दिन सवेरे को मन्ना बंद हो गया, और इसराइलियों को आगे फिर कभी मन्ना न मिला, परंतु उस वर्ष उन्होंने कनान देश की उपज में से खाया। यहोशू और तलवार लिए हुए एक पुरुष। तेरह जब यहोशू यरीहो के पास था तब उसने अपनी आंखें उठाईं, और क्या देखा कि हाथ में नंगी तलवार लिए हुए एक पुरुष सामने खड़ा है, और यहोशू ने उसके पास जाकर पूछा, क्या तू हमारी ओर का है या हमारे बैरियों की ओर का? चौदह तब उसने उत्तर दिया, नहीं, वरन मैं यहोवा की सेना का प्रधान होकर अभी आया हूँ। तब यहोशू ने पृथ्वी पर मुंह के बल गिरकर दंडवत किया और उससे कहा, अपने दास के लिए मेरे प्रभु की क्या आज्ञा है? पंद्रह यहोवा की सेना के प्रधान ने यहोशू से कहा, अपनी जूती पांव से उतार डाल, क्योंकि जिस स्थान पर तू खड़ा है वह पवित्र है। तब यहोशू ने वैसा ही किया। अध्याय छह। यरीहो का पतन। वन यरीहो के सब फाटक इसराइलियों के डर के मारे लगातार बंद रहे, और कोई बाहर भीतर आने जाने नहीं पाता था। दो फिर यहोवा ने यहोशू से कहा, सुन, मैं यरीहो को उसके राजा और शूरवीरों समेत तेरे वश में कर देता हूँ। तीन इसलिए तुम में जितने योद्धा हैं नगर को घेर लें, और उस नगर के चारों ओर एक बार घूम आएं। और छह दिन तक ऐसा ही किया करना। चार और सात याजक संदूक के आगे आगे मेढ़ों के सींगों के साथ नरसिंगे लिए हुए चले, फिर सातवें दिन तुम नगर के चारों ओर सात बार घूमना, और याजक भी नरसिंगे फूंकते चलें। पांच और जब वे मेढ़ों के सींगों के नरसिंगे देर तक फूंकते रहें, तब सब लोग नरसिंगे का शब्द सुनते ही बड़ी ध्वनि से जय जयकार करें, तब नगर की शहरपनाह नेव से गिर जाएगी, और सब लोग अपने अपने सामने चढ़ जाएं। छह इसलिए नून के पुत्र यहोशू ने याजकों को बुलवाकर कहा, वाचा के संदूक को उठा लो, और सात याजक यहोवा के संदूक के आगे आगे मेढ़ों के सींगों के साथ नरसिंगे लिए चलें। सात फिर उसने लोगों से कहा, आगे बढ़कर नगर के चारों ओर घूम आओ, और हथियारबंद पुरुष यहोवा के संदूक के आगे आगे चलें। आठ और जब यहोशू ये बातें लोगों से कह चुका, तो वे सात याजक जो यहोवा के सामने सात नरसिंगे लिए हुए थे नरसिंगे फूंकते हुए चले, और यहोवा की वाचा का संदूक उनके पीछे पीछे चला। नौ और हथियारबंद पुरुष नरसिंगे फूंकने वाले याजकों के आगे आगे चले, और पीछे वाले संदूक के पीछे पीछे चले, और याजक नरसिंगे फूंकते हुए चले।
दस और यहोशू ने लोगों को आज्ञा दी, जब तक मैं तुम्हें जय जयकार करने की आज्ञा न दूं, तब तक जय जयकार न करो, और न तुम्हारा कोई शब्द सुनने में आए, न कोई बात तुम्हारे मुंह से निकलने पाए, आज्ञा पाते ही जय जयकार करना। ग्यारह उसने यहोवा के संदूक को एक बार नगर के चारों ओर घुमवाया, तब वे छावनी में आए और रात वहीं काटी। बारह यहोशू सवेरे उठा और याजकों ने यहोवा का संदूक उठा लिया। तेरह और उन सात याजकों ने मेढ़ों के सींगों के साथ नरसिंगे लिए और यहोवा के संदूक के आगे आगे फूंकते हुए चले, और उनके आगे हथियारबंद पुरुष चले, और पीछ वाले यहोवा के संदूक के पीछे पीछे चले, और याजक नरसिंगे फूंकते चले गए। चौदह इस प्रकार वे दूसरे दिन भी एक बार नगर के चारों ओर घूमकर छावनी में लौट आए, और इसी प्रकार उन्होंने छह दिन तक किया। पंद्रह फिर सातवें दिन वे बड़े तड़के उठकर उसी रीति से नगर के चारों ओर सात बार घूम आए, केवल उसी दिन वे सात बार घूमे। सोलह तब सातवीं बार जब याजक नरसिंगे फूंकते थे, तब यहोशू ने लोगों से कहा, जय जयकार करो, क्योंकि यहोवा ने यह नगर तुम्हें दे दिया है। सत्रह और नगर और जो कुछ उसमें है यहोवा के लिए अर्पण की वस्तु ठहरेगी, केवल राहाब वेश्या और जितने उसके घर में हो वे जीवित छोड़े जाएंगे, क्योंकि उसने हमारे भेजे हुए दूतों को छिपा रखा था। अठारह और तुम अर्पण की हुई वस्तुओं से सावधानी से अपने आप को अलग रखो, ऐसा न हो कि अर्पण की वस्तु ठहराकर बाद में उसी अर्पण की वस्तु में से कुछ ले लो, और इस प्रकार इजरायली छावनी को भ्रष्ट करके उसे कष्ट में डाल दो। उन्नीस सब चांदी, सोना और जो पात्र पीतल और लोहे के हैं, वे यहोवा के लिए पवित्र हैं, और उसी के भंडार में रखे जाएं। बीस तब लोगों ने जय जयकार किया, और याजक नरसिंगे फूंकते रहे। और जब लोगों ने नरसिंगे का शब्द सुना तो फिर बड़ी ही ध्वनि से उन्होंने जय जयकार किया। तब शहरपनाह नींव से गिर पड़ी, और लोग अपने अपने सामने से उस नगर में चढ़ गए, और नगर को ले लिया। इक्कीस और क्या पुरुष, क्या स्त्री, क्या जवान, क्या बूढ़े, वरन बैल, भेड़ बकरी, गदहे, और जितने नगर में थे, उन सबों को उन्होंने अर्पण की वस्तु जानकर तलवार से मार डाला। बाईस तब यहोशू ने उन दोनों पुरुषों से जो उस देश का भेद लेने गए थे कहा, अपनी शपथ के अनुसार उस वेश्या के घर में जाकर उसको और जो उसके पास हो उन्हें भी निकाल ले आओ। तेईस तब वे दोनों जवान भेदिए भीतर जाकर राहाब को और उसके माता पिता, भाइयों और सबको जो उसके यहाँ रहते थे, वरन उसके सब कुटुंबियों को निकाल लाए और इसराइल की छावनी से बाहर बैठा दिया। चौबीस तब उन्होंने नगर को और जो कुछ उसमें था सबको आग लगाकर फूंक दिया, केवल चांदी, सोना और जो पात्र पीतल और लोहे के थे उनको उन्होंने यहोवा के भवन के भंडार में रख दिया। पच्चीस और यहोशू ने राहाब वेश्या और उसके पिता के घराने को, वरन उसके सब लोगों को जीवित छोड़ दिया, और आज तक उसका वंश इस्राएलियों के बीच में रहता है, क्योंकि जो दूत यहोशू ने यरीहो का भेद लेने को भेजे थे उनको उसने छिपा रखा था। छब्बीस फिर उसी समय यहोशू ने इस्राएलियों के सम्मुख शपथ रखी और कहा, जो मनुष्य उठकर इस नगर यरीहो को फिर से बनाए वह यहोवा की ओर से शापित हो।
जब वह उसकी नींव डालेगा तब उसका जेठा पुत्र मरेगा, और जब वह उसके फाटक लगवाएगा तब उसका छोटा पुत्र मर जाएगा। सत्ताईस और यहोवा यहोशू के संग रहा, और यहोशू की कीर्ति उस सारे देश में फैल गई। अध्याय सात। आकान का पाप। एक परंतु इस्राएलियों ने अर्पण की वस्तु के विषय में विश्वासघात किया, अर्थात यहूदा गोत्र का आकान, जो जैरवंशी जब्दी का पोता और कर्मी का पुत्र था, उसने अर्पण की वस्तुओं में से कुछ ले लिया, इस कारण यहोवा का कोप इस्राएलियों पर भड़क उठा। दो यहोशू ने यरीहो से ए नामक नगर के पास, जो बेतावेन से लगा हुआ बेतल के पूर्व की ओर है, कुछ पुरुषों को ये कहकर भेजा, जाकर देश का भेद ले आओ। और उन पुरुषों ने जाकर ऐ का भेद लिया। तीन और उन्होंने यहोशू के पास लौटकर कहा, सब लोग वहां न जाएं, कोई दो तीन हजार पुरुष जाकर ऐ को जीत सकते हैं, सब लोगों को वहां जाने का कष्ट न दे, क्योंकि वे लोग थोड़े ही हैं। चार इसलिए कोई तीन हजार पुरुष वहां गए, परंतु ऐ के रहने वालों के सामने से भाग आए। पांच तब ऐ के रहने वालों ने उनमें से कोई छत्तीस पुरुष मार डाले, और अपने फाटक से शबारीम तक उनका पीछा करके उतराई में उनको मारते गए। तब लोगों का मन पिघलकर जल सा बन गया। छह तब यहोशू ने अपने वस्त्र फाड़े, और वह और इस्राएली वृद्ध लोग यहोवा के संदूक के सामने मुंह के बल गिरकर पृथ्वी पर सांझ तक पड़े रहे, और उन्होंने अपने अपने सिर पर धूल डाली। सात और यहोशू ने कहा, हाय प्रभु यहोवा, तू अपनी इस प्रजा को यरदन पार क्यों ले आया? क्या हमें एमोरियों के वश में करके नष्ट करने के लिए ले आया है? भला होता कि हम संतोष करके यरदन के उस पार रह जाते। आठ हाय प्रभु, मैं क्या कहूँ, जब इस्राएलियों ने अपने शत्रुओं को पीठ दिखाई है। नाइन क्योंकि कनानी वरन इस देश के सब निवासी यह सुनकर हमको घेर लेंगे और हमारा नाम पृथ्वी पर से मिटा डालेंगे, फिर तू अपने बड़े नाम के लिए क्या करेगा? दस यहोवा ने यहोशू से कहा, उठ, खड़ा हो जा, तू क्यों इस भांति मुंह के बल पृथ्वी पर पड़ा है? ग्यारह इस्राएलियों ने पाप किया है, और जो वाचा मैंने उनसे अपने साथ बंधाई थी उसको उन्होंने तोड़ दिया है। उन्होंने अर्पण की वस्तुओं में से ले लिया, वरन चोरी भी की और छल करके उसको अपने सामान में रख लिया है। बारह इस कारण इस्राएली अपने शत्रुओं के सामने खड़े नहीं रह सकते, वे अपने शत्रुओं को पीठ दिखाते हैं, इसलिए कि वे आप अर्पण की वस्तु बन गए हैं। और यदि तुम अपने मध्य में से अर्पण की वस्तु का सत्यानाश न कर डालोगे, तो मैं आगे को तुम्हारे संग नहीं रहूंगा। तेरह उठ, प्रजा के लोगों को पवित्र कर, उनसे कह, सबेरे तक अपने अपने को पवित्र कर रखो, क्योंकि इस्राएल का परमेश्वर यहोवा ये कहता है, हे इस्राएल, तेरे मध्य में अर्पण की वस्तु है, इसलिए जब तक तू अर्पण की वस्तु को अपने मध्य में से दूर न करे तब तक तू अपने शत्रुओं के सामने खड़ा न रह सकेगा।
चौदह इसलिए सवेरे को तुम गोत्र गोत्र के अनुसार समीप खड़े किए जाओगे, और जिस गोत्र को यहोवा पकड़े वह एक एक कुल करके पास आए, और जिस कुल को यहोवा पकड़े वह घराना घराना करके पास आए, फिर जिस घराने को यहोवा पकड़े वह एक एक पुरुष करके पास आए। पंद्रह तब जो पुरुष अर्पण की वस्तु रखे हुए पकड़ा जाएगा, वह और जो कुछ उसका हो सब आग में डालकर जला दिया जाए, क्योंकि उसने यहोवा की वाचा को तोड़ा है, और इस्राएल में अनुचित कर्म किया है। सोलह यहोशू सवेरे उठकर इस्राएलियों को गोत्र गोत्र करके समीप ले गया, और यहूदा का गोत्र पकड़ा गया। सत्रह तब उसने यहूदा के परिवार को समीप किया, और जेरवंशियों का कुल पकड़ा गया। फिर जेरवंशियों के घराने के एक एक पुरुष को समीप लाया, और जब्दी पकड़ा गया। अठारह तब उसने उसके घराने के एक एक पुरुष को समीप खड़ा किया, और यहूदा गोत्र का आकान, जो जेरवंशी जब्दी का पोता और कर्मी का पुत्र था, पकड़ा गया। उन्नीस तब यहोशू आकान से कहने लगा, हे मेरे बेटे, इस्राएल के परमेश्वर यहोवा का आदर कर, और उसके आगे अंगीकार कर, और जो कुछ तूने किया है वह मुझको बता दे, और मुझसे कुछ मत छिपा। बीस आकान ने यहोशू को उत्तर दिया, सचमुच मैंने इस्राएल के परमेश्वर यहोवा के विरुद्ध पाप किया है, और इस प्रकार मैंने किया है। इक्कीस की जब मुझे लूट में शिनार देश का एक सुंदर ओढ़ना, और दो सौ शेकेल चांदी, और पचास शेकेल सोने की एक ईंट देख पड़ी, तब मैंने उनका लालच करके उन्हें रख लिया। वे मेरे डेरे के भीतर भूमि में गड़े हैं, और सबके नीचे चांदी है। बाईस तब यहोशू ने दूत भेजे, और वे उस डेरे में दौड़े गए, और क्या देखा कि वे वस्तुएं उसके डेरे में गड़ी हैं, और सबके नीचे चांदी है। तेईस उनको उन्होंने डेरे में से निकालकर यहोशू और सब इस्राएलियों के पास लाकर यहोवा के सामने रख दिया। चौबीस तब सब इस्राएलियों समेत यहोशू जेरवंशी आकान को, और उस चांदी और ओढ़ने और सोने की ईंट को, और उसके बेटे बेटियों को, और उसके बैलों, गधों और भेड़ बकरियों को, और उसके डेरे को, अर्थात जो कुछ उसका था उन सबको आकोर नामक तराई में ले गया। पच्चीस तब यहोशू ने उससे कहा, तूने हमें क्यों कष्ट दिया है? आज के दिन यहोवा तुझी को कष्ट देगा। तब सब इस्राएलियों ने उस पर पथराव किया, और उनको आग में डालकर जलाया, और उनके ऊपर पत्थर डाल दिए। छब्बीस और उन्होंने उसके ऊपर पत्थरों का बड़ा ढेर लगा दिया जो आज तक बना है। तब यहोवा का भड़का हुआ कोप शांत हो गया। इस कारण उस स्थान का नाम आज तक आकोर तराई पड़ा है। अध्याय आठ। ए नगर का ले लिया जाना। एक तब यहोवा ने यहोशू से कहा, मत डर, और तेरा मन कच्चा न हो, कमर बांधकर सब योद्धाओं को साथ ले, और ऐ पर चढ़ाई कर। सुन, मैंने ऐ के राजा को उसकी प्रजा और उसके नगर और देश समेत तेरे वश में किया है।
दो और जैसा तूने यरीहो और उसके राजा से किया वैसा ही ऐ और उसके राजा के साथ भी करना, केवल तुम पशुओं समेत उसकी लूट तो अपने लिए ले सकोगे, इसलिए उस नगर के पीछे की ओर अपने पुरुष घात में लगा दो। तीन अतः यहोशू ने सब योद्धाओं समेत ऐ पर चढ़ाई करने की तैयारी की, और यहोशू ने तीस हजार पुरुषों को जो शूरवीर थे चुनकर रात ही को आज्ञा देकर भेजा। चार और उनको यह आज्ञा दी, सुनो, तुम उस नगर के पीछे की ओर घात लगाए बैठे रहना, नगर से बहुत दूर न जाना, और सबके सब तैयार रहना। पांच और मैं अपने सब साथियों समेत उस नगर के निकट जाऊंगा। और जब वे पहले के समान हमारा सामना करने को निकले, तब हम उनके आगे से भागेंगे। छह तब वे ये सोचकर कि वे पहले की भांति हमारे सामने से भागे जाते हैं, हमारा पीछा करेंगे, इस प्रकार हम उनके सामने से भागकर उन्हें नगर से दूर निकाल ले जाएंगे। सात तब तुम घात में से उठकर नगर को अपना कर लेना, क्योंकि तुम्हारा परमेश्वर यहोवा उसको तुम्हारे हाथ में कर देगा। आठ और जब नगर को ले लो तब उसमें आग लगाकर फूंक देना, यहोवा की आज्ञा के अनुसार ही काम करना, सुनो, मैंने तुम्हें आज्ञा दी है। नाइन तब यहोशू ने उनको भेज दिया, और वे घात में बैठने को चले गए, और बेतल और ऐ के मध्य में और ऐ की पश्चिम की ओर बैठे रहे, परंतु यहोशू उस रात को लोगों के बीच टिका रहा। दस यहोशू सवेरे उठा, और लोगों की गिनती लेकर इजरायली वृद्ध लोगों समेत लोगों के आगे आगे ऐ की ओर चला। ग्यारह और उसके संग के सब योद्धा चढ़ गए, और ऐ नगर के निकट पहुंचकर उसके सामने उत्तर की ओर डेरे डाल दिए, और उनके और ऐ के बीच एक तराई थी। बारह तब उसने कोई पांच हजार पुरुष चुनकर बेतल और ऐ के मध्य नगर के पश्चिम की ओर उनको घात में बैठा दिया। तेरह और अब लोगों ने नगर के उत्तर ओर की सारी सेना को और उसके पश्चिम ओर घात में बैठे हुओं को भी ठिकाने पर कर दिया। तब यहोशू उसी रात तराई के बीच गया। चौदह जब ऐ के राजा ने ये देखा, तब वे फुर्ती करके सवेरे उठे, और राजा अपनी सारी प्रजा को लेकर इस्राएलियों के सामने उनसे लड़ने को निकलकर ठहराए हुए स्थान पर जो अराबा के सामने है पहुंचा, और वह नहीं जानता था कि नगर की पिछली ओर लोग घात लगाए बैठे हैं। पंद्रह तब यहोशू और सब इस्राएली उनसे मानो हार मानकर जंगल का मार्ग लेकर भाग निकले। सोलह तब नगर के सब लोग इस्राएलियों का पीछा करने को पुकार पुकार के बुलाए गए, और वे यहोशू का पीछा करते हुए नगर से दूर निकल गए। सत्रह और नय में और न बेतल में कोई पुरुष रह गया, जो इस्राएलियों का पीछा करने को न गया हो, और उन्होंने नगर को खुला हुआ छोड़कर इस्राएलियों का पीछा किया। अठारह तब यहोवा ने यहोशू से कहा, अपने हाथ का बर्छा ऐ की ओर बढ़ा, क्योंकि मैं उसे तेरे हाथ में दे दूंगा। और यहोशू ने अपने हाथ के बर्छे को नगर की ओर बढ़ाया। उन्नीस उसके हाथ बढ़ाते ही जो लोग घात में बैठे थे वे झटपट अपने स्थान से उठे, और दौड़कर नगर में प्रवेश किया और उसको ले लिया, और झटपट उसमें आग लगा दी।
बीस जब ऐ के पुरुषों ने पीछे की ओर फिरकर दृष्टि की, तो क्या देखा कि नगर का धुआँ आकाश की ओर उठ रहा है, और उन्हें न तो इधर भागने की शक्ति रही और न उधर, और जो लोग जंगल की ओर भागे जाते थे वे फिरकर अपने खदेड़ने वालों पर टूट पड़े। इक्कीस जब यहोशू और सब इस्राएलियों ने देखा कि घातियों ने नगर को ले लिया और उसका धुआँ उठ रहा है, तब घूमकर ऐ के पुरुषों को मारने लगे। बाईस और उनका सामना करने को दूसरे भी नगर से निकल आए, इसलिए वे इस्राएलियों के बीच में पड़ गए। कुछ इस्राएली तो उनके आगे और कुछ उनके पीछे थे, अतः उन्होंने उनको यहाँ तक मार डाला कि उनमें से न तो कोई बचने और न भागने पाया। तेईस और ऐ के राजा को वे जीवित पकड़कर यहोशू के पास ले आए। चौबीस जब इस्राएली ऐ के सब निवासियों को मैदान में, अर्थात उस जंगल में जहाँ उन्होंने उनका पीछा किया था, घात कर चुके, और वे सबके सब तलवार से मारे गए यहाँ तक कि उनका अंत ही हो गया, तब सब इस्राएलियों ने ऐ को लौटकर उसे भी तलवार से मारा। पच्चीस और स्त्री पुरुष सब मिलाकर जो उस दिन मारे गए वे बारह हजार थे, और ऐ के सब पुरुष इतने ही थे। छब्बीस क्योंकि जब तक यहोशू ने ऐ के सब निवासियों का सत्यानाश न कर डाला तब तक उसने अपना हाथ, जिससे बर्छा बढ़ाया था, फिर न खींचा। सत्ताईस यहोवा की उस आज्ञा के अनुसार जो उसने यहोशू को दी थी, इस्राएलियों ने पशु आदि नगर की लूट अपनी कर ली। अट्ठाईस तब यहोशू ने ऐ को फूंकवा दिया और उसे सदा के लिए खंडहर कर दिया, वह आज तक उजाड़ पड़ा है। उनतीस और ऐ के राजा को उसने सांझ तक वृक्ष पर लटका रखा, और सूर्य डूबते डूबते यहोशू की आज्ञा से उसका शव वृक्ष पर से उतारकर नगर के फाटक के सामने डाल दिया गया, और उस पर पत्थरों का बड़ा ढेर लगा दिया, जो आज तक बना है। एबाल पर्वत पर व्यवस्था का पाठ। तीस तब यहोशू ने इस्राएल के परमेश्वर यहोवा के लिए एबाल पर्वत पर एक वेदी बनवाई। इकतीस जैसा यहोवा के दास मूसा ने इस्राएलियों को आज्ञा दी थी, और जैसा मूसा की व्यवस्था की पुस्तक में लिखा है, उसने समूचे पत्थरों की एक वेदी बनवाई जिस पर औजार नहीं चलाया गया था। और उस पर उन्होंने यहोवा के लिए होम बलि चढ़ाए और मेलबलि किए। बत्तीस उसी स्थान पर यहोशू ने इस्राएलियों के सामने उन पत्थरों के ऊपर मूसा की व्यवस्था, जो उसने लिखी थी, उसकी नकल कराई। तैंतीस और वे, क्या देशी क्या परदेशी, सारे इस्राएली अपने वृद्ध लोगों, सरदारों और न्यायियों समेत यहोवा की वाचा का संदूक उठाने वाले लेवीय याजकों के सामने उस संदूक के इधर उधर खड़े हुए, अर्थात आधे लोग तो गिरिज्जीम पर्वत के और आधे एबाल पर्वत के सामने खड़े हुए, जैसा कि यहोवा के दास मूसा ने पहले से आज्ञा दी थी कि इस्राएली प्रजा को आशीर्वाद दिए जाएं। चौंतीस उसके बाद उसने आशीष और शाप की व्यवस्था के सारे वचन, जैसे जैसे व्यवस्था की पुस्तक में लिखे हुए हैं वैसे वैसे पढ़ पढ़कर सुना दिए। पैंतीस जितनी बातों की मूसा ने आज्ञा दी थी, उनमें से कोई ऐसी बात नहीं रह गई जो यहोशू ने इस्राएल की सारी सभा और स्त्रियों और बाल बच्चों और उनके साथ रहने वाले परदेशी लोगों के सामने भी पढ़कर न सुनाई।
अध्याय नौ। गिबोनियों का छल। एक ये सुनकर हित्ती, एमोरी, कनानी, परिज्जी, हिब्बी और यबूसी, जितने राजा यरदन के इस पार पहाड़ी देश में और नीचे के देश में और लबानोन के सामने के महासागर के तट पर रहते थे, दो वे एक मन होकर यहोशू और इस्राएलियों से लड़ने को इकट्ठे हुए। तीन जब गिबोन के निवासियों ने सुना कि यहोशू ने यरीहो और ऐसे क्या क्या किया है, चार तब उन्होंने छल किया और राजदूतों का भेष बनाकर अपने गदहों पर पुराने बोरे और पुराने फटे और जोड़ लगे हुए मदिरा के कुप्पे लादकर पांच अपने पांवों में पुरानी पैबंद लगी हुई जूतियां और तन पर पुराने वस्त्र पहने और अपने भोजन के लिए सूखी और फफूंदी लगी हुई रोटी ले ली। छह तब वे गिलगाल की छावनी में यहोशू के पास जाकर उससे और इस्राएली पुरुषों से कहने लगे, हम दूर देश से आए हैं, इसलिए अब तुम हमसे वाचा बांधो। सात इस्राएली पुरुषों ने उन हिब्बियों से कहा, क्या जाने तुम हमारे मध्य में ही रहते हो, फिर हम तुमसे वाचा कैसे बांधें? आठ उन्होंने यहोशू से कहा, हम तेरे दास हैं। तब यहोशू ने उनसे कहा, तुम कौन हो और कहाँ से आए हो? नाइन उन्होंने उससे कहा, तेरे दास बहुत दूर के देश से तेरे परमेश्वर यहोवा का नाम सुनकर आए हैं, क्योंकि हमने ये सब सुना है, अर्थात उसकी कीर्ति और जो कुछ उसने मिस्र में किया। दस और जो कुछ उसने एमोरियों के दोनों राजाओं से किया जो यरदन के उस पार रहते थे, अर्थात हेशबोन के राजा सीहोन से और बाशान के राजा ओग से जो अश्तारोत में था। ग्यारह इसलिए हमारे यहाँ के वृद्ध लोगों ने और हमारे देश के सब निवासियों ने हमसे कहा कि मार्ग के लिए अपने साथ भोजन वस्तु लेकर उनसे मिलने को जाओ और उनसे कहना कि हम तुम्हारे दास हैं, इसलिए अब तुम हमसे वाचा बांधो। बारह जिस दिन हम तुम्हारे पास चलने को निकले उस दिन तो हमने अपने अपने घर से यह रोटी गर्म और ताजी ली थी, परंतु अब देखो, ये सूख गई है और इसमें फफूंदी लग गई है। तेरह फिर ये जो मदिरा के कुप्पे हमने भर लिए थे, तब तो नए थे, परंतु देखो अब ये फट गए हैं, और हमारे ये वस्त्र और जूतियां बड़ी लंबी यात्रा के कारण पुरानी हो गई हैं। चौदह तब उन पुरुषों ने यहोवा से बिना सलाह लिए उनके भोजन में से कुछ ग्रहण किया। पंद्रह तब यहोशू ने उनसे मेल करके उनसे ये वाचा बांधी कि तुमको जीवित छोड़ेंगे, और मंडली के प्रधानों ने उनसे शपथ खाई। सोलह उनके साथ वाचा बांधने के तीन दिन के बाद उनको ये समाचार मिला कि वे हमारे पड़ोस के रहने वाले लोग हैं और हमारे ही मध्य में बसे हैं। सत्रह तब इस्राएली कूच करके तीसरे दिन उनके नगरों को जिनके नाम गिबोन, कपीरा, बेरोत और किर्यत्यारीम है पहुंच गए। अठारह और इस्राएलियों ने उनको न मारा, क्योंकि मंडली के प्रधानों ने उनके संग इस्राएल के परमेश्वर यहोवा की शपथ खाई थी। तब सारी मंडली के लोग प्रधानों के विरुद्ध कुड़कुड़ाने लगे। उन्नीस तब सब प्रधानों ने सारी मंडली से कहा, हमने उनसे इस्राएल के परमेश्वर यहोवा की शपथ खाई है, इसलिए अब उनको छू नहीं सकते। बीस हम उनसे यही करेंगे कि उस शपथ के अनुसार हम उनको जीवित छोड़ देंगे, नहीं तो हमारी खाई हुई शपथ के कारण हम पर क्रोध पड़ेगा।
इक्कीस फिर प्रधानों ने उनसे कहा, वे जीवित छोड़े जाएँ। अतः प्रधानों के इस वचन के अनुसार वे सारी मंडली के लिए लकड़हारे और पानी भरने वाले बने। बाईस फिर यहोशू ने उनको बुलवाकर कहा, तुम तो हमारे ही बीच में रहते हो, फिर तुमने हमसे यह कहकर क्यों छल किया है कि हम तुमसे बहुत दूर रहते हैं। तेईस इसलिए अब तुम शापित हो, और तुम में से ऐसा कोई न रहेगा जो दास, अर्थात मेरे परमेश्वर के भवन के लिए लकड़हारा और पानी भरने वाला न हो। चौबीस उन्होंने यहोशू को उत्तर दिया, तेरे दासों को यह निश्चय बतलाया गया था कि तेरे परमेश्वर यहोवा ने अपने दास मूसा को आज्ञा दी थी कि तुमको वह सारा देश दे और उसके सारे निवासियों का तुम्हारे सामने से सर्वनाश करे, इसलिए हम लोगों को तुम्हारे कारण से अपने प्राणों के लाले पड़ गए, इसलिए हमने ऐसा काम किया। पच्चीस और अब हम तेरे वश में हैं, जैसा बर्ताव तुझे भला लगे और ठीक जान पड़े, वैसा ही व्यवहार हमारे साथ कर। छब्बीस तब उसने उनसे वैसा ही किया, और उन्हें इसराइलियों के हाथ से ऐसा बचाया कि वे उन्हें घात करने न पाए। सत्ताईस परंतु यहोशू ने उसी दिन उनको मंडली के लिए, और जो स्थान यहोवा चुन ले उसमें उसकी वेदी के लिए, लकड़हारे और पानी भरने वाले नियुक्त कर दिया, जैसा आज तक है। अध्याय दस। एमोरियों पर विजय। एक जब यरूशलेम के राजा अदोनीसेदेक ने सुना कि यहोशू ने ऐ को ले लिया और उसका सत्यानाश कर डाला है, और जैसा उसने यरीहो और उसके राजा से किया था वैसा ही ऐ और उसके राजा से भी किया है, और यह भी सुना कि गिबोन के निवासियों ने इस्राएलियों से मेल किया और उनके बीच रहने लगे हैं। दो तब वे बहुत डर गए, क्योंकि गिबोन बड़ा नगर वरन राजनगर के तुल्य और ऐसे बड़ा था, और उसके सब निवासी शूरवीर थे। तीन इसलिए यरूशलेम के राजा अदोनीसेदेक ने हेब्रोन के राजा होहाम, यरमूत के राजा पिराम, लाकीश के राजा यापी और एग्लोन के राजा दबीर के पास ये कहला भेजा, फोर मेरे पास आकर मेरी सहायता करो, और चलो हम गिबोन को मारें, क्योंकि उसने यहोशू और इस्राएलियों से मेल कर लिया है। पाँच इसलिए यरूशलेम, हेब्रोन, यरमूत, लाकीश और एग्लोन के पाँचों एमोरी राजाओं ने अपनी अपनी सारी सेना इकट्ठी करके चढ़ाई कर दी, और गिबोन के सामने डेरे डालकर उससे युद्ध छेड़ दिया। छह तब गिबोन के निवासियों ने गिलगाल की छावनी में यहोशू के पास यो कहला भेजा, अपने दासों की ओर से तू अपना हाथ न हटाना, शीघ्र हमारे पास आकर हमें बचा ले, और हमारी सहायता कर, क्योंकि पहाड़ पर रहने वाले एमोरियों के सब राजा हमारे विरुद्ध इकट्ठे हुए हैं। सात तब यहोशू सारे योद्धाओं और सब शूरवीरों को संग लेकर गिलगाल से चल पड़ा। आठ और यहोवा ने यहोशू से कहा, उनसे मत डर, क्योंकि मैंने उनको तेरे हाथ में कर दिया है, उनमें से एक पुरुष भी तेरे सामने टिक न सकेगा। नाइन तब यहोशू रातों रात गिलगाल से जाकर एकाएक उन पर टूट पड़ा। दस तब यहोवा ने ऐसा किया कि वे इस्राएलियों से घबरा गए, और इस्राएलियों ने गिबोन के पास उनका बड़ा संहार किया, और बेथोरोन के चढ़ाव पर उनका पीछा करके अजेका और मक्केदा तक उनको मारते गए।
ग्यारह फिर जब वे इस्राएलियों के सामने से भागकर बेथोरोन की उतराई पर आए, तब अजेका पहुँचने तक यहोवा ने आकाश से बड़े बड़े पत्थर उन पर बरसाए, और वे मर गए। जो ओलों से मारे गए उनकी गिनती इस्राएलियों की तलवार से मारे हुओं से अधिक थी। बारह उस समय, अर्थात जिस दिन यहोवा ने एमोरियों को इस्राएलियों के वश में कर दिया, उस दिन यहोशू ने यहोवा से इस्राएलियों के देखते इस प्रकार कहा, हे सूर्य, तू गिबोन पर, और हे चंद्रमा, तू अयालोन की तराई के ऊपर थमा रह। तेरह और सूर्य उस समय तक थमा रहा, और चंद्रमा उस समय तक ठहरा रहा, जब तक उस जाति के लोगों ने अपने शत्रुओं से बदला न लिया। क्या ये बात याशार नामक पुस्तक में नहीं लिखी है कि सूर्य आकाशमंडल के बीचों बीच ठहरा रहा, और लगभग चार पहर तक न डूबा? चौदह न तो उससे पहले कोई ऐसा दिन हुआ और न उसके बाद, जिसमें यहोवा ने किसी पुरुष की सुनी हो, क्योंकि यहोवा तो इसराइल की ओर से लड़ता था। पंद्रह तब यहोशू सारे इस्राएलियों समेत गिलगाल की छावनी को लौट गया। एमोरियों के पाँचों राजाओं का बंदी बनाया जाना। सोलहवें पाँचों राजा भागकर मक्केदा के पास की गुफा में जा छिपे। सत्रह तब यहोशू को ये समाचार मिला, पाँचों राजा मक्केदा के पास की गुफा में छिपे हुए हमें मिले हैं। अठारह यहोशू ने कहा, गुफा के मुँह पर बड़े बड़े पत्थर लुढ़काकर उनकी देखभाल के लिए मनुष्यों को उसके पास बैठा दो। उन्नीस परंतु तुम मत ठहरो, अपने शत्रुओं का पीछा करके उनमें से जो जो पिछड़ गए हैं उनको मार डालो, उन्हें अपने अपने नगर में प्रवेश करने का अवसर न दो, क्योंकि तुम्हारे परमेश्वर यहोवा ने उनको तुम्हारे हाथ में कर दिया है। बीस जब यहोशू और इजरायली उनका संहार करके उन्हें नष्ट कर चुके, और उनमें से जो बच गए वे अपने अपने गढ़वाले नगर में घुस गए। इक्कीस तब सब लोग मक्केदा की छावनी को यहोशू के पास कुशल क्षेम से लौट आए, और इसराइलियों के विरुद्ध किसी ने जीभ तक न हिलाई। बाईस तब यहोशू ने आज्ञा दी, गुफा का मुँह खोलकर उन पाँचों राजाओं को मेरे पास निकाल ले आओ। तेईस उन्होंने ऐसा ही किया, और यरूशलेम, हेब्रोन, यरमूत, लाकीश और एग्लोन के उन पाँचों राजाओं को गुफा में से उसके पास निकाल ले आए। चौबीस जब वे उन राजाओं को यहोशू के पास निकाल ले आए, तब यहोशू ने इसराइल के सब पुरुषों को बुलाकर अपने साथ चलने वाले योद्धाओं के प्रधानों से कहा, निकट आकर अपने अपने पाँव इन राजाओं की गर्दनों पर रखो। और उन्होंने निकट जाकर अपने अपने पाँव उनकी गर्दनों पर रखे। पच्चीस तब यहोशू ने उनसे कहा, डरो मत, और न तुम्हारा मन कच्चा हो, हियाव बांधकर दृढ़ हो, क्योंकि यहोवा तुम्हारे सब शत्रुओं से जिनसे तुम लड़ने वाले हो ऐसा ही करेगा। छब्बीस इसके बाद यहोशू ने उनको मरवा डाला और पाँच वृक्षों पर लटका दिया, और वे साँझ तक उन वृक्षों पर लटके रहे। सत्ताईस सूर्य डूबते डूबते यहोशू से आज्ञा पाकर लोगों ने उन्हें उन वृक्षों पर से उतार के उसी गुफा में जहाँ वे छिप गए थे डाल दिया, और उस गुफा के मुँह पर बड़े बड़े पत्थर रख दिए, वे आज तक वहीं रखे हुए हैं।
और अधिक एमोरी राज्य पर विजय। अट्ठाईस उसी दिन यहोशू ने मक्केदा को ले लिया और उसको तलवार से मारा और उसके राजा का सत्यानाश किया और जितने प्राणी उसमें थे उन सबों में से किसी को जीवित न छोड़ा, और जैसा उसने यरीहो के राजा के साथ किया था वैसा ही मक्केदा के राजा से भी किया। उनतीस तब यहोशू सब इस्राएलियों समेत मक्केदा से चलकर लिब्ना को गया और लिब्ना से लड़ा। तीस और यहोवा ने उसको भी राजा समेत इस्राएलियों के हाथ में कर दिया, और यहोशू ने उसको और उसमें के सब प्राणियों को तलवार से मारा और उसमें से किसी को भी जीवित न छोड़ा, और उसके राजा से वैसा ही किया जैसा उसने यरीहो के राजा के साथ किया था। इकतीस फिर यहोशू सब इस्राएलियों समेत लिब्ना से चलकर लाकीश को गया और उसके विरुद्ध छावनी डालकर लड़ा। बत्तीस और यहोवा ने लाकीश को इस्राएल के हाथ में कर दिया, और दूसरे दिन उसने उसको जीत लिया, और जैसा उसने लिब्ना के सब प्राणियों को तलवार से मारा था वैसा ही उसने लाकीश से भी किया। तैंतीस तब गेजेर का राजा होराम लाकीश की सहायता करने को चढ़ आया, और यहोशू ने प्रजा समेत उसको भी ऐसा मारा कि उसके लिए किसी को जीवित न छोड़ा। चौंतीस फिर यहोशू सब इस्राएलियों समेत लाकीश से चलकर एग्लोन को गया और उसके विरुद्ध छावनी डालकर युद्ध करने लगा। पैंतीस और उसी दिन उन्होंने उसको ले लिया और उसको तलवार से मारा, और उसी दिन जैसा उसने लाकीश के सब प्राणियों का सत्यानाश कर डाला था वैसा ही उसने एग्लोन से भी किया। छत्तीस फिर यहोशू सब इस्राएलियों समेत एग्लोन से चलकर हेब्रोन को गया और उससे लड़ने लगा। सैंतीस और उन्होंने उसे ले लिया और उसको और उसके राजा और सब गांवों को और उनमें के सब प्राणियों को तलवार से मारा। जैसा यहोशू ने एग्लोन से किया था वैसा ही उसने हेब्रोन में भी किसी को जीवित न छोड़ा, उसने उसको और उसमें के सब प्राणियों को नष्ट कर डाला। अड़तीस तब यहोशू सब इस्राएलियों समेत घूमकर दबीर को गया और उससे लड़ने लगा। उनतालीस और राजा समेत उसे और उसके सब गांवों को ले लिया, और उन्होंने उनको तलवार से घात किया, और जितने प्राणी उनमें थे सबका सत्यानाश कर डाला, किसी को जीवित न छोड़ा। जैसा यहोशू ने हेब्रोन और लिब्ना और उसके राजा से किया था वैसा ही उसने दबीर और उसके राजा से भी किया। चालीस इसी प्रकार यहोशू ने उस सारे देश को, अर्थात पहाड़ी देश, दक्षिण देश, नीचे के देश और ढालू देश को उनके सब राजाओं समेत मारा, और इस्राएल के परमेश्वर यहोवा की आज्ञा के अनुसार किसी को जीवित न छोड़ा, वरन जितने प्राणी थे सबों का सत्यानाश कर डाला। इकतालीस और यहोशू ने कादेश बने से ले अज्जा तक और गिबोन तक के सारे गोशेन देश के लोगों को मारा। बयालीस इन सब राजाओं को उनके देशों समेत यहोशू ने एक ही समय में ले लिया, क्योंकि इस्राएल का परमेश्वर यहोवा इस्राएलियों की ओर से लड़ता था। तैंतालीस तब यहोशू सब इस्राएलियों समेत गिलगाल की छावनी में लौट आया। अध्याय ग्यारह। राजा याबीन और उसके सहायक यहोशू द्वारा पराजित।
एक ये सुनकर हासोर के राजा याबीन ने मादोन के राजा योबाब और शिमरोन और अक्षाप के राजाओं को, दो और जो जो राजा उत्तर की ओर पहाड़ी देश में और किन्नेरेत के दक्षिण के अराबा में और नीचे के देश में और पश्चिम की ओर दोर के ऊँचे देश में रहते थे, उनको, तीन और पूरब पश्चिम दोनों ओर के रहने वाले कनानियों और एमोरियों, हित्तियों, परिज्जियों और पहाड़ी यबूसियों और मिस्पा देश में हेरमोन पहाड़ के नीचे रहने वाले हिब्बियों को बुलवा भेजा। चार और वे अपनी अपनी सेना समेत, जो समुद्र के किनारे की बालू के किनकों के समान बहुत थी, मिलकर निकल आए, और उनके साथ बहुत से घोड़े और रथ भी थे। पाँच तब वे सब राजा सम्मति करके इकट्ठे हुए, और इस्राएलियों से लड़ने को मेरोम नामक ताल के पास आकर एक संग छावनी डाली। छह तब यहोवा ने यहोशू से कहा, उनसे मत डर, क्योंकि कल इसी समय मैं उन सबों को इस्राएलियों के वश में करके मरवा डालूँगा, तब तू उनके घोड़ों के घुटनों की नस कटवाना, और उनके रथ भस्म कर देना। सात और यहोशू सब योद्धाओं समेत मेरोम नामक ताल के पास अचानक पहुंचकर उन पर टूट पड़ा। आठ और यहोवा ने उनको इस्राएलियों के हाथ में कर दिया, इसलिए उन्होंने उन्हें मार लिया, और बड़े नगर सीदोन और मिस्रपोतमैम तक, और पूर्व की ओर मिस्पे के मैदान तक उनका पीछा किया, और उनको मारा, और उनमें से किसी को जीवित न छोड़ा। नाइन तब यहोशू ने यहोवा की आज्ञा के अनुसार उनसे किया, अर्थात उनके घोड़ों के घुटनों की नस कटवाए, और उनके रथ आग में जलाकर भस्म कर दिए। दस उस समय यहोशू ने घूमकर हासोर को जो पहले उन सब राज्यों में मुख्य था ले लिया, और उसके राजा को तलवार से मार डाला। ग्यारह और जितने प्राणी उसमें थे उन सबों को उन्होंने तलवार से मारकर नष्ट किया, और किसी प्राणी को जीवित न छोड़ा, और हासोर को यहोशू ने आग लगाकर फुंकवा दिया। बारह और उन सब नगरों को उनके सब राजाओं समेत यहोशू ने ले लिया, और यहोवा के दास मूसा की आज्ञा के अनुसार उनको तलवार से घात करके सत्यानाश किया। तेरह परंतु हासोर को छोड़कर, जिसे यहोशू ने फूंकवा दिया, इस्राएल ने और किसी नगर को जो टीले पर बसा था नहीं जलाया। चौदह और इन नगरों के पशु और इनकी सारी लूट को इस्राएलियों ने अपना कर लिया, परंतु मनुष्यों को उन्होंने तलवार से मार डाला, यहाँ तक उनका सत्यानाश कर डाला कि एक भी प्राणी को जीवित नहीं छोड़ा गया। पंद्रह जो आज्ञा यहोवा ने अपने दास मूसा को दी थी उसी के अनुसार मूसा ने यहोशू को आज्ञा दी थी, और ठीक वैसा ही यहोशू ने किया भी। जो जो आज्ञा यहोवा ने मूसा को दी थी उनमें से यहोशू ने कोई भी पूरी किए बिना न छोड़ी। यहोशू द्वारा जीते गए देश। सोलह तब यहोशू ने उस सारे देश को, अर्थात पहाड़ी देश, और सारे दक्षिणी देश, और कुल गोशेन देश, और नीचे के देश, अराबा, और इस्राएल के पहाड़ी देश, और उसके नीचे वाले देश को, सत्रह हालाक नामक पहाड़ से ले, जो सेर की चढ़ाई पर है, बालगाद तक, जो लबानोन के मैदान में हेरमोन पर्वत के नीचे है, जितने देश हैं उन सबको जीत लिया और उन देशों के सारे राजाओं को पकड़कर मार डाला। अठारह उन सब राजाओं से युद्ध करते करते यहोशू को बहुत दिन लग गए।
उन्नीस गिबोन के निवासी हिब्बियों को छोड़ और किसी नगर के लोगों ने इस्राएलियों से मेल न किया, और सब नगरों को उन्होंने लड़ लड़कर जीत लिया। बीस क्योंकि यहोवा की जो मनसा थी कि अपनी उस आज्ञा के अनुसार जो उसने मूसा को दी थी उन पर कुछ भी दया न करे, वरन सत्यानाश कर डाले, इस कारण उसने उनके मन ऐसे कठोर कर दिए कि उन्होंने इस्राएलियों का सामना करके उनसे युद्ध किया। इक्कीस उस समय यहोशू ने पहाड़ी देश में आकर हेब्रोन, दबीर, अनाब, वरन यहूदा और इस्राएल दोनों के सारे पहाड़ी देश में रहने वाले अनाकियों को नष्ट किया। यहोशू ने नगरों समेत उनका सत्यानाश कर डाला। बाईस इस्राएलियों के देश में कोई अनाकी न रह गया, केवल अज्जा, गत और अशदोद में कोई कोई रह गए। तेईस जैसा यहोवा ने मूसा से कहा था, वैसा ही यहोशू ने वह सारा देश ले लिया और उसे इस्राएल के गोत्रों और कुलों के अनुसार बांट करके उन्हें दे दिया। और देश को लड़ाई से शांति मिली। अध्याय बारह। मूसा द्वारा पराजित राजा। वन यर्दन पार सूर्योदय की ओर, अर्थात अर्नोन घाटी से लेकर हेरमोन पर्वत तक के देश, और सारे पूर्वी अराबा के जिन राजाओं को इस्राएलियों ने मारकर उनके देश को अपने अधिकार में कर लिया था वे ये हैं। दो एमोरियों का हेशबोनवासी राजा सीहोन, जो अर्नोन घाटी के किनारे के अरोएर से लेकर और उसी घाटी के बीच के नगर को छोड़कर यब्बोक नदी तक, जो अम्मोनियों की सीमा है, आधे गिलाद पर, तीन और किन्नेरेत नामक ताल से लेकर बेत्यशीमोत से होकर अराबा के ताल तक, जो खारा ताल भी कहलाता है, पूर्व की ओर के अराबा और दक्षिण की ओर पिसगा की ढलान के नीचे नीचे के देश पर प्रभुता रखता था। चार फिर बचे हुए रपाइयों में से बाशान के राजा ओग का देश था, जो अश्तारोत और अद्रेई में रहा करता था। पांच और हेरमोन पर्वत, सल्का और गशूरियों और माकियों की सीमा तक कुल बाशान में, और हेशबोन के राजा सीहोन की सीमा तक आधे गिलाद में भी प्रभुता करता था। छह इस्राएलियों और यहोवा के दास मूसा ने इनको मार लिया, और यहोवा के दास मूसा ने इनका देश रूबेनियों और गादियों और मनश्शे के आधे गोत्र के लोगों को दे दिया। यहोशू द्वारा पराजित राजा। सात यर्दन के पश्चिम की ओर लबानोन के मैदान में के बालगाद से लेकर सेर की चढ़ाई के हालाक पहाड़ तक के देश के जिन राजाओं को यहोशू और इस्राएलियों ने मारकर उनका देश इस्राएलियों को गोत्रों और कुलों के अनुसार भाग करके दे दिया था वे ये हैं। आठ हित्ती और एमोरी और कनानी और परिज्जी और हिब्बी और यबूसी, जो पहाड़ी देश में और नीचे के देश में और अराबा में और ढालू देश में और जंगल में और दक्षिणी देश में रहते थे। नाइन एक यरीहो का राजा, एक बेतल के पास के का राजा, दस एक यरूशलेम का राजा, एक हेब्रोन का राजा, ग्यारह एक यरमूत का राजा, एक लाकीश का राजा, बारह एक एग्लोन का राजा, एक मेजेर का राजा, तेरह एक, दबीर का राजा, एक, गैदर का राजा, चौदह एक, होरमा का राजा, एक, अराद का राजा, पंद्रह एक, लिब्ना का राजा, एक, अदुल्लाम का राजा, सोलह एक, मक्केदा का राजा, एक, बेतल का राजा, सत्रह एक, तप्पूह का राजा, एक, हेपेर का राजा, अठारह एक, अपेक का राजा, एक, लशारोन का राजा, उन्नीस एक, मादोन का राजा, एक, हासोर का राजा, बीस एक, शिमरोन मरोन का राजा, एक, अक्षाप का राजा, इक्कीस एक, तानाक का राजा, एक, मगिद्दो का राजा, बाईस एक, केदेश का राजा, एक, करमेल में के योकनाम का राजा, तेईस एक, दोर नामक ऊँचे देश में के दोर का राजा, एक, गिलगाल में के गोइम का राजा, चौबीस और एक, तिरसा का राजा है। इस प्रकार सब राजा इकतीस हुए। अध्याय तेरह। बाद में जीते गए राज्य। वन यहोशू बूढ़ा और बहुत उम्र का हो गया था, और यहोवा ने उससे कहा, तू बूढ़ा और बहुत उम्र का हो गया है, और बहुत देश रह गए हैं, जो इसराइल के अधिकार में अभी तक नहीं आए। दो ये देश रह गए हैं, अर्थात पलिश्तियों का सारा प्रांत, और सारे गशूरी तीन मिस्र के आगे शीहोर से लेकर उत्तर की ओर एक्रोन की सीमा तक जो कनानियों का भाग गिना जाता है, और पलिश्तियों के पाँचों सरदार, अर्थात अज्जा, अशदोद, अशकलोन, गत, और एक्रोन के लोग, और दक्षिण की ओर अव्वी भी। चार फिर अपेक और एमोरियों की सीमा तक कनानियों का सारा देश, और सीदोनियों का मारा नामक देश, पाँच फिर गवालियों का देश, और सूर्योदय की ओर हेरमोन पर्वत के नीचे के बालगाद से लेकर हमात की घाटी तक सारा लबानोन, छह फिर लबानोन से लेकर मिस्रपोतमिम तक सीदोनियों के पहाड़ी देश के निवासी। इनको मैं इसराइलियों के सामने से निकाल दूँगा, इतना हो कि तू मेरी आज्ञा के अनुसार चिट्ठी डाल डालकर उनका देश इसराइल को बांट दे। सात इसलिए तू अब इस देश को नौ गोत्रों और मनश्शे के आधे गोत्र को उनका भाग होने के लिए बांट दे। यरदन के पूर्वी भाग का बंटवारा। आठ रूबेनियों और गादियों को तो वह भाग मिल चुका था, जिसे मूसा ने उन्हें यरदन के पूर्व की ओर दिया था, क्योंकि यहोवा के दास मूसा ने यह उन्हीं को दिया था। नौ अर्थात अर्नोन नामक घाटी के किनारे के अरोएर से लेकर और उसी घाटी के बीच के नगर को छोड़कर दीबोन तक मेदबा के पास का सारा चौरस देश, दस और अम्मोनियों की सीमा तक हेशबोन में विराजने वाले एमोरियों के राजा सीहोन के सारे नगर, ग्यारह और गिलाद देश, और गशूरियों और माकावासियों की सीमा, और सारा हेरमोन पर्वत, और सल्का तक सारा बाशान, बारह फिर आश्तारोत और अद्रेई में विराजने वाले उस ओग का सारा राज्य जो रपाइयों में से अकेला बच गया था, क्योंकि इन्हीं को मूसा ने मारकर उनकी प्रजा को उस देश से निकाल दिया था। तेरह परंतु इसराइलियों ने गशूरियों और माकियों को उनके देश से न निकाला, इसलिए गशूरी और माकी इसराइलियों के मध्य में आज तक रहते हैं। चौदह और लेवी के गोत्रियों को उसने कोई भाग न दिया, क्योंकि इसराइल के परमेश्वर यहोवा के वचन के अनुसार उसी के हव्य उनके लिए भाग ठहरे हैं। रूबेन के गोत्र को दिया गया भाग।
पंद्रह मूसा ने रूबेन के गोत्र को उनके कुलों के अनुसार दिया। सोलह अर्थात अर्नोन नामक घाटी के किनारे के अरोएर से लेकर और उसी घाटी के बीच के नगर को छोड़कर मेदबा के पास का सारा चौरस देश। सत्रह फिर चौरस देश में का हेशबोन और उसके सब गांव, फिर दीबोन, बामोतबाल, बेत बालमोन, अठारह यहसा, कदेमोत, मेपात, उन्नीस किर्यातैम, सिबमा और तराई में के पहाड़ पर बसा हुआ सेरेथ शहर, बीस बेतपोर, पिसगा की ढलान और बेत्यशीमोत, इक्कीस अर्थात चौरस देश में बसे हुए हेशबोन में विराजने वाले एमोरियों के उस राजा सीहोन के राज्य के सारे नगर जिन्हें मूसा ने मार लिया था। मूसा ने एवी, रेकेम, सूर, हूर और रेबा नामक मिद्यान के प्रधानों को भी मार डाला था जो सीहोन के ठहराए हुए हाकिम और उसी देश के निवासी थे। बाईस और इस्राएलियों ने उनके और मारे हुओं के साथ बोर के पुत्र भावी कहने वाले बिलाम को भी तलवार से मार डाला। तेईस और रूबेनियों की सीमा यरदन का किनारा ठहरी। रूबेनियों का भाग उनके कुलों के अनुसार नगरों और गांवों समेत यही ठहरा। गाद के गोत्र को दिया गया भाग। चौबीस फिर मूसा ने गाद के गोत्रियों को भी कुलों के अनुसार उनका निज भाग करके बांट दिया। पच्चीस तब ये ठहरा, अर्थात याजेर आदि गिलाद के सारे नगर, और रब्बा के सामने के अरोएर तक अम्मोनियों का आधा देश। छब्बीस और हेशबोन से रामतमिस्पे और बतनीम तक, और महनैम से दबीर की सीमा तक। सत्ताईस और तराई में बेथारम, बेतनिम्रा, सुक्कोत और सापोन, और हेशबोन के राजा सीहोन के राज्य के बचे हुए भाग, और किन्नेरेत नामक ताल के सिरे तक, यरदन के पूर्व की ओर का वह देश जिसकी सीमा यरदन है। अट्ठाईस गादियों का भाग उनके कुलों के अनुसार नगरों और गांवों समेत यही ठहरा। मनश्शे के आधे गोत्र को दिया गया भाग। उनतीस फिर मूसा ने मनश्शे के आधे गोत्रियों को भी उनका निज भाग करके दिया, वह मनश्शेइयों के आधे गोत्र का निज भाग उनके कुलों के अनुसार ठहरा। तीस वह ये है, अर्थात महनैम से लेकर बाशान के राजा ओग के राज्य का सारा देश, और बाशान में बसी हुई याईर की साठों बस्तियां, इकतीस और गिलाद का आधा भाग, और अश्तारोत और अद्रेई, जो बाशान में ओग के राज्य के नगर थे, ये मनश्शे के पुत्र माकीर के वंश का, अर्थात माकीर के आधे वंश का निज भाग कुलों के अनुसार ठहरे। बत्तीस जो भाग मूसा ने मोआब के अराबा में यरीहो के पास के यरदन के पूर्व की ओर बांट दिए वे ये ही हैं। तैंतीस परंतु लेवी के गोत्र को मूसा ने कोई भाग न दिया, इस्राएल का परमेश्वर यहोवा ही अपने वचन के अनुसार उनका भाग ठहरा। अध्याय चौदह। यरदन के पश्चिमी भाग का बंटवारा। एक जो जो भाग इस्राएलियों ने कनान देश में पाए, जिन्हें एलीआजर याजक और नून के पुत्र यहोशू और इस्राएली गोत्रों के पूर्वजों के घरानों के मुख्य मुख्य पुरुषों ने उनको दिया, वे ये हैं।
दो जो आज्ञा यहोवा ने मूसा के द्वारा साढ़े नौ गोत्रों के लिए दी थी, उसके अनुसार उनके भाग चिट्ठी डाल डाल कर दिए गए। तीन मूसा ने तो ढाई गोत्रों के भाग यर्दन पार दिए थे, परंतु लेवियों को उसने उनके बीच कोई भाग न दिया था। चार यूसुफ के वंश के तो दो गोत्र हो गए थे, अर्थात मनश्शे और एप्रैम, और उस देश में लेवियों को कुछ भाग न दिया गया, केवल रहने के नगर और पशु आदि धन रखने को चराइयाँ उनको मिली। पाँच जो आज्ञा यहोवा ने मूसा को दी थी उसके अनुसार इस्राएलियों ने किया, और उन्होंने देश को बांट लिया। हेब्रोन नगर कालेब को दिया जाना। छह तब यहूदी यहोशू के पास गिलगाल में आए, और कंजी यपुन्ने के पुत्र कालेब ने उससे कहा, तू जानता होगा कि यहोवा ने कादेशबर्ने में परमेश्वर के जन मूसा से मेरे और तेरे विषय में क्या कहा था। सात जब यहोवा के दास मूसा ने मुझे इस देश का भेद लेने के लिए कादेशबर्ने से भेजा था तब मैं चालीस वर्ष का था, और मैं सच्चे मन से उसके पास संदेश ले आया। आठ और मेरे साथी जो मेरे संग गए थे उन्होंने तो प्रजा के लोगों का मन निराश कर दिया, परंतु मैंने अपने परमेश्वर यहोवा की पूरी रीति से बात मानी। नाइन तब उस दिन मूसा ने शपथ खाकर मुझसे कहा, तूने पूरी रीति से मेरे परमेश्वर यहोवा की बातों का अनुकरण किया है, इस कारण नी संदेह जिस भूमि पर तू अपने पांव धर आया है वह सदा के लिए तेरा और तेरे वंश का भाग होगी। दस और अब देख, जब यहोवा ने मूसा से यह वचन कहा था तब से पैंतालीस वर्ष हो चुके हैं, जिनमें इजरायली जंगल में घूमते फिरते रहे, उनमें यहोवा ने अपने कहने के अनुसार मुझे जीवित रखा है, और अब मैं पचासी वर्ष का हूँ। ग्यारह जितना बल मूसा के भेजने के दिन मुझ में था उतना बल अभी तक मुझ में है, युद्ध करने या भीतर बाहर आने जाने के लिए जितनी उस समय मुझ में सामर्थ्य थी उतनी ही अब भी मुझ में सामर्थ्य है। बारह इसलिए अब वह पहाड़ी मुझे दे जिसकी चर्चा यहोवा ने उस दिन की थी। तूने तो उस दिन सुना होगा कि उसमें अनाकवंशी रहते हैं और बड़े बड़े गढ़वाले नगर भी हैं, परंतु क्या जाने संभव है कि यहोवा मेरे संग रहे और उसके कहने के अनुसार मैं उन्हें उनके देश से निकाल दूं। तेरह तब यहोशू ने उसको आशीर्वाद दिया और हेब्रोन को यपुन्ने के पुत्र कालेब का भाग कर दिया। चौदह इस कारण हेब्रोन कंजी यपुन्ने के पुत्र कालेब का भाग आज तक बना है, क्योंकि वह इस्राएल के परमेश्वर यहोवा का पूरी रीति से अनुगामी था। पंद्रह पहले हेब्रोन का नाम किर्यत-अर्बा था, वह अरबा अनाकियों में सबसे बड़ा पुरुष था। और उस देश को लड़ाई से शांति मिली। अध्याय पंद्रह। यहूदा के गोत्र को दिया गया भाग। एक यहूदियों के गोत्र का भाग उनके कुलों के अनुसार चिट्ठी डालने से अदोम की सीमा तक और दक्षिण की ओर सीन के जंगल तक जो दक्षिणी सीमा पर है ठहरी। दो उनके भाग की दक्षिणी सीमा खारे ताल के उस सिर वाले कोल से आरंभ हुई जो दक्षिण की ओर बढ़ी है। तीन और वह अक्रब्बीम नामक चढ़ाई के दक्षिणी ओर से निकलकर सीन होते हुए कादेशबर्ने के दक्षिण की ओर को चढ़ गई, फिर हेस्रोन के पास हो अदार को चढ़कर करका की ओर मुड़ गई। चार वहां से अम्मोन होते हुए वह मिस्र के नाले पर निकली और उस सीमा का अंत समुद्र हुआ।
तुम्हारी दक्षिणी सीमा यही होगी। पाँच फिर पूर्वी सीमा यर्दन के मुहाने तक खारा ताल ही ठहरी, और उत्तर दिशा की सीमा यर्दन के मुहाने के पास के ताल के कोल से आरंभ करके छह बेथोगला को चढ़ते हुए बेतरबा की उत्तर की ओर होकर रूबेनी बोहन नामक पत्थर तक चढ़ गई। सात और वही सीमा आकोर नामक तराई से दबीर की ओर चढ़ गई, और उत्तर होते हुए गिलगाल की ओर झुकी जो तराई के दक्षिणी ओर की अदुम्मीम की चढ़ाई के सामने है। वहां से वह एनशेमेश नामक सोते के पास पहुंचकर एनरोगेल पर निकली। आठ फिर वही सीमा हिन्नोम के पुत्र की तराई से होकर यबूस, जो यरूशलेम कहलाता है, के दक्षिण की ओर से चढ़ते हुए उस पहाड़ की चोटी पर पहुंची, जो पश्चिम की ओर हिन्नोम की तराई के सामने और रपाइम की तराई के उत्तर वाले सिरे पर है। नौ फिर वही सीमा उस पहाड़ की चोटी से नेप्तोह नामक सोते को चली गई और एप्रोन पहाड़ के नगरों पर निकली। फिर वहां से बाला को, जो किर्यत्यारीम भी कहलाता है, पहुंची। दस फिर वह बाला से पश्चिम की ओर मुड़कर सेर पहाड़ तक पहुंची और यारीम पहाड़, जो कुसालोन भी कहलाता है, उसके उत्तरी ओर से होकर बेतशेमेश को उतर गई और वहां से तिम्ना पर निकली। ग्यारह वहां से वह सीमा एक्रोन के उत्तरी ओर के पास होते हुए शिक्करोन गई और बाला पहाड़ होकर यबनल पर निकली और उस सीमा का अंत समुद्र का तट हुआ। बारह और पश्चिम की सीमा महासमुद्र का तट ठहरी। यहूदियों को जो भाग उनके कुलों के अनुसार मिला उसके चारों ओर की सीमा यही हुई। कालेब की हेब्रोन और दबीर पर विजय। तेरह यपुन्ने के पुत्र कालेब को उसने यहोवा की आज्ञा के अनुसार यहूदियों के बीच भाग दिया, अर्थात किर्यतर्बा जो हेब्रोन भी कहलाता है, वह अरबा अनाक का पिता था। चौदह और कालेब ने वहां से शेशै, अहिमन और तलमै नामक अनाक के तीनों पुत्रों को निकाल दिया। पंद्रह फिर वहां से वह दबीर के निवासियों पर चढ़ गया। पूर्वकाल में तो दबीर का नाम किर्यत सेपेर था। सोलह और कालेब ने कहा, जो किर्यत सेपेर को मारकर ले ले उससे मैं अपनी बेटी अक्सा का विवाह कर दूंगा। सत्रह तब कालेब के भाई कंजी के पुत्र ओत्नील ने उसे ले लिया और उसने उससे अपनी बेटी अक्सा का विवाह कर दिया। अठारह जब वह उसके पास आई, तब उसने उसको पिता से कुछ भूमि मांगने को उभारा। फिर वह अपने गधे पर से उतर पड़ी और कालेब ने उससे पूछा, तू क्या चाहती है? उन्नीस वह बोली, मुझे आशीर्वाद दे, तूने मुझे दक्षिण देश में की कुछ भूमि तो दी है, मुझे जल के सोते भी दे। तब उसने ऊपर के सोते, नीचे के सोते, दोनों उसे दिए। यहूदा के गोत्र के नगर। बीस यहूदियों के गोत्र का भाग तो उनके कुलों के अनुसार यही ठहरा। इक्कीस यहूदियों के गोत्र के किनारे वाले नगर दक्षिण देश में अदोम की सीमा की ओर ये हैं, अर्थात कबसेल, अदेर यागुर, बाईस कीना, दिमोना, अदादा, तेईस केदेश, हासोर, यित्नान, चौबीस जीप, तेलिम, बालोत, पच्चीस हासोर हदता, करियोथ हिस्रोन, जो हासोर भी कहलाता है, छब्बीस और अमाम, शमा, मोलादा, सत्ताईस हसर गद्दा, हेशमोन, बेतपालेत, अट्ठाईस हसर शू, बेरशेबा, बिज्योत्या, उनतीस बाला, ईम, असम, तीस अल्तोलद, कसील, हुरमा, इकतीस सिकलग, मदमन्ना, सनसन्ना, बत्तीस लबात, शिलहीम, एन और रिम्मोन, ये सब नगर उनतीस हैं, और इनके गांव भी हैं। तैंतीस नीचे के देश में ये हैं, अर्थात एशताउल, सोरा, अशना, चौंतीस जानोह, एंगन्नीम, तप्पूह, एनाम, पैंतीस यरमूत, अदुल्लाम, सोको, अजेका, छत्तीस शारम, अदितम, गदेरा और गदेरोतम, ये सब चौदह नगर हैं, और इनके गांव भी हैं। सैंतीस फिर सनान, हदाशा, मिगदलगाद, अड़तीस दिलान, मिस्पे, योकतेल, उनतालीस लाकीश, बोस्कत, एग्लोन, चालीस कब्बोन, लहमास, कितलीश, इकतालीस गदेरोत, बेत दागोन, नामा और मक्केदा, ये सोलह नगर हैं, और इनके गांव भी हैं। बयालीस फिर लिब्ना, एतेर, आशान, तैंतालीस यिप्ताह, अशाना, नसीब, चौवालीस कीला, अकजीब और मारेशा, ये नौ नगर हैं, और इनके गांव भी हैं। पैंतालीस फिर नगरों और गांवों समेत एक्रोन, छियालीस और एक्रोन से लेकर समुद्र तक, अपने अपने गांवों समेत जितने नगर अशदोद की ओर हैं। सैंतालीस फिर अपने अपने नगरों और गांवों समेत अशदोद और अज्जा, वरन मिस्र के नाले तक और महासमुद्र के तट तक जितने नगर हैं। अड़तालीस पहाड़ी देश में ये हैं, अर्थात शामीर, यत्तीर, सोको, उनचास दिन्ना, किर्यत्सन्ना, जो दबीर भी कहलाता है, पचास अनाब, एशतमो, आनीम, इक्यावन गोशेन, होलोन और गिलो, ये ग्यारह नगर हैं, और इनके गांव भी हैं। बावन फिर अराब, दूमा, एशान, तिरपन यानीम, बेतप्पूह, अपेका, चौवन हुमता, किर्यतरबा, जो हेब्रोन भी कहलाता है, और सियोआ, ये नौ नगर हैं, और इनके गांव भी हैं। पचपन फिर माउन, कर्मेल, जीप, यूता, छप्पन यजरेल, योकदाम, जानोह, सत्तावन कैन, गिबा और तिमना, ये दस नगर हैं, और इनके गांव भी हैं। अट्ठावन फिर हलहूल, बेतसूर, गदोर, उनसठ मरात, बेतनोत और अल्टकोन, ये छह नगर हैं, और इनके गांव भी हैं। साठ फिर किर्यतबाल, जो किर्यत्यारीम भी कहलाता है, और रब्बा, ये दो नगर हैं, और इनके गांव भी हैं। इकसठ जंगल में ये नगर हैं, अर्थात बेतराबा, मिद्दीन, सकाका, बासठ निबशान, लोनवाला नगर और एनगदी, ये छह नगर हैं, और इनके गांव भी हैं। तिरसठ यरूशलेम के निवासी यबूसियों को यहूदी न निकाल सके, इसलिए आज के दिन तक यबूसी यहूदियों के संग यरूशलेम में रहते हैं। अध्याय सोलह। एप्रैम और मनश्शे गोत्रों को दिया गया भाग। एक फिर यूसुफ की संतान का भाग चिट्ठी डालने से ठहराया गया, उनकी सीमा यरीहो के पास की यरदन नदी से, अर्थात पूर्व की ओर यरीहो के जल से आरंभ होकर उस पहाड़ी देश से होते हुए, जो जंगल में है, बेतल को पहुंची, दो वहां से वह लूज तक पहुंची, और अरेकियों की सीमा से होते हुए अतारोत पर जा निकली, तीन और पश्चिम की ओर यपलेतियों की सीमा से उतरकर फिर नीचे वाली बेथोरोन की सीमा से होकर गेजेर को पहुंची, और समुद्र पर निकली। चार तब मनश्शे और एप्रैम नामक यूसुफ के दोनों पुत्रों की संतान ने अपना अपना भाग लिया।
एप्रैम का भाग। पाँच एप्रैमियों की सीमा उनके कुलों के अनुसार यह ठहरी, अर्थात उनके भाग की सीमा पूर्व से आरंभ होकर अत्रोत्तार से होते हुए ऊपर वाले बेथोरोन तक पहुँची। छह और उत्तरी सीमा पश्चिम की ओर के मिकमतात से आरंभ होकर पूर्व की ओर मुड़कर तांतशीलों को पहुँची और उसके पास से होते हुए यानोह तक पहुँची। सात फिर यानोह से वह तारोत और नारा को उतरती हुई यरीहो के पास होकर यरदन पर निकली। आठ फिर वही सीमा तप्पूह से निकलकर और पश्चिम की ओर जाकर काना के नाले तक होकर समुद्र पर निकली। एप्रैमियों के गोत्र का भाग उनके कुलों के अनुसार यही ठहरा। नौ और मनश्शेइयों के भाग के बीच भी कई एक नगर अपने अपने गांवों समेत एप्रैमियों के लिए अलग किए गए। दस परंतु जो कनानी गेजेर में बसे थे उनको एप्रैमियों ने वहाँ से नहीं निकाला, इसलिए वे कनानी उनके बीच आज के दिन तक बसे हैं और बेगारी में दास के समान काम करते हैं। अध्याय सत्रह। पश्चिम में मनश्शे का भाग। एक फिर यूसुफ के जेठे मनश्शे के गोत्र का भाग चिट्ठी डालने से यह ठहरा। मनश्शे का जेठा पुत्र गिलाद का पिता माकीर योद्धा था, इस कारण उसके वंश को गिलाद और बाशान मिला। दो इसलिए ये भाग दूसरे मनश्शेइयों के लिए उनके कुलों के अनुसार ठहरा, अर्थात अबीएजेर, हेलेक, असीएल, शेकेम, हेपेर और शमीदा, जो अपने अपने कुलों के अनुसार यूसुफ के पुत्र मनश्शे के वंश में के पुरुष थे, उनके अलग अलग वंशों के लिए ठहरा। तीन परंतु हेपेर जो गिलाद का पुत्र, माकीर का पोता और मनश्शे का परपोता था, उसके पुत्र सलोफाद के बेटे नहीं, बेटियाँ ही हुई, और उनके नाम महला, नोआ, होगला, मिल्का और तिरसा हैं। चार तब वे एलियाजार याजक, नून के पुत्र यहोशू और प्रधानों के पास जाकर कहने लगी, यहोवा ने मूसा को आज्ञा दी थी कि वह हमको हमारे भाइयों के बीच भाग दे। तो यहोशू ने यहोवा की आज्ञा के अनुसार उन्हें उनके चचाओं के बीच भाग दिया। पाँच तब मनश्शे को यरदन पार गिलाद देश और बाशान को छोड़ दस भाग मिले। छह क्योंकि मनश्शेइयों के बीच में मनश्शेई स्त्रियों को भी भाग मिला और दूसरे मनश्शेइयों को गिलाद देश मिला। सात मनश्शे की सीमा आशेर से लेकर मिकमतात तक पहुँची, जो शकेम के सामने है, फिर वह दक्षिण की ओर बढ़कर तप्पूह के निवासियों तक पहुँची। आठ तप्पूह की भूमि तो मनश्शे को मिली, परंतु तप्पूह नगर जो मनश्शे की सीमा पर बसा है वह एप्रैमियों का ठहरा। नाइन फिर वहाँ से वह सीमा काना के नाले तक उतर के उसके दक्षिण की ओर तक पहुँच गई। ये नगर यद्यपि मनश्शे के नगरों के बीच में थे तो भी एप्रैम के ठहरे, और मनश्शे की सीमा उस नाले के उत्तर की ओर से जाकर समुद्र पर निकली। दस दक्षिण की ओर का देश तो एप्रैम को और उत्तर की ओर का मनश्शे को मिला, और उसकी सीमा समुद्र ठहरी, और वे उत्तर की ओर आशेर से और पूर्व की ओर इस्साकार से जा मिली। ग्यारह और मनश्शे को इस्साकार और आशेर अपने अपने नगरों समेत बेतशान, यिबलाम और अपने नगरों समेत दोर के निवासी, और अपने नगरों समेत एंदोर के निवासी, और अपने नगरों समेत तानाक के निवासी, और अपने नगरों समेत मगिद्दो के निवासी, ये तीनों जो ऊँचे स्थानों पर बसे हैं मिले।
बारह परंतु मनश्शेई उन नगरों के निवासियों को उनमें से नहीं निकाल सके, इसलिए वे कनानी उस देश में बलपूर्वक बसे ही रहे। तेरह तो भी जब इजरायली सामर्थी हो गए, तब कनानियों से बेगारी तो कराने लगे, परंतु उनको पूरी रीति से निकाल बाहर न किया। एप्रैम और मनश्शे गोत्रों द्वारा अधिक भूमि की मांग। चौदह यूसुफ की संतान यहोशू से कहने लगी, हम तो गिनती में बहुत हैं, क्योंकि अब तक यहोवा हमें आशीष ही देता आया है, फिर तूने हमारे भाग के लिए चिट्ठी डालकर क्यों एक ही अंश दिया है? पंद्रह यहोशू ने उनसे कहा, यदि तुम गिनती में बहुत हो, और एप्रैम का पहाड़ी देश तुम्हारे लिए छोटा हो, जो परिज्जियों और रपाइयों का देश जो जंगल है उसमें जाकर पेड़ों को काट डालो। सोलह यूसुफ की संतान ने कहा, वह पहाड़ी देश हमारे लिए छोटा है, और बेतशान और उसके नगरों में रहने वाले और यिज्रेल की तराई में रहने वाले, जितने कनानी नीचे के देश में रहते हैं, उन सबों के पास लोहे के रथ हैं। सत्रह फिर यहोशू ने क्या एप्रैमी क्या मनश्शेई, अर्थात यूसुफ के सारे घराने से कहा, हाँ, तुम लोग तो गिनती में बहुत हो, और तुम्हारी सामर्थ्य भी बड़ी है, इसलिए तुमको केवल एक ही भाग न मिलेगा, अठारह पहाड़ी देश भी तुम्हारा हो जाएगा, क्योंकि वह जंगल तो है, परंतु उसके पेड़ काट डालो, तब उसके आसपास का देश भी तुम्हारा हो जाएगा, क्योंकि चाहे कनानी सामर्थी हो, और उनके पास लोहे के रथ भी हों, तो भी तुम उन्हें वहां से निकाल सकोगे। अध्याय अठारह। शेष देश का बंटवारा। एक फिर इस्राएलियों की सारी मंडली ने शीलो में इकट्ठी होकर वहां मिलाप वाले तंबू को खड़ा किया, क्योंकि देश उनके वश में आ गया था। दो और इस्राएलियों में से सात गोत्रों के लोग अपना अपना भाग बिना पाए रह गए थे। तीन तब यहोशू ने इस्राएलियों से कहा, जो देश तुम्हारे पूर्वजों के परमेश्वर यहोवा ने तुम्हें दिया है, उसे अपने अधिकार में कर लेने में तुम कब तक ढिलाई करते रहोगे? चार अब प्रति गोत्र में से तीन मनुष्य ठहरा लो, और मैं उन्हें इसलिए भेजूंगा कि वे चलकर देश में घूमे फिरें, और अपने अपने गोत्र के भाग के प्रयोजन के अनुसार उसका हाल लिख लिख कर मेरे पास लौट आएं। पांच और वे देश के साथ भाग लिखें, यहूदी तो दक्षिण की ओर अपने भाग में, और यूसुफ के घराने के लोग उत्तर की ओर अपने भाग में रहें। छह और तुम देश के साथ भाग लिखकर मेरे पास ले आओ, और मैं यहाँ तुम्हारे लिए अपने परमेश्वर यहोवा के सामने चिट्ठी डालूंगा। सात और लेवियों का तुम्हारे मध्य में कोई भाग न होगा, क्योंकि यहोवा का दिया हुआ याजक पद ही उनका भाग है, और गाद, रूबेन और मनश्शे के आधे गोत्र के लोग यरदन के पूर्व की ओर यहोवा के दास मूसा का दिया हुआ अपना अपना भाग पा चुके हैं। आठ तब वे पुरुष उठकर चल दिए, और जो उस देश का हाल लिखने को चले उन्हें यहोशू ने यह आज्ञा दी, जाकर देश में घूमो फिरो, और उसका हाल लिखकर मेरे पास लौट आओ, और मैं यहाँ शीलो में यहोवा के सामने तुम्हारे लिए चिट्ठी डालूंगा। नाइन तब वे पुरुष चल दिए, और उस देश में घूमे, और उसके नगरों के साथ भाग करके उनका हाल पुस्तक में लिखकर शीलो की छावनी में यहोशू के पास आए। दस तब यहोशू ने शीलो में यहोवा के सामने उनके लिए चिट्ठियां डाली, और वहीं यहोशू ने इस्राएलियों को उनके भागों के अनुसार देश बांट दिया।
बिन्यामीन के गोत्र को दिया गया भाग। ग्यारह बिन्यामीनियों के गोत्र की चिट्ठी उनके कुलों के अनुसार निकली और उनका भाग यहूदियों और यूसुफियों के बीच में पड़ा। बारह और उनकी उत्तरी सीमा यरदन से आरंभ हुई और यरीहो की उत्तरी ओर से चढ़ते हुए पश्चिम की ओर पहाड़ी देश में होकर बेतावेन के जंगल में निकली। तेरह वहां से वह लूज को पहुंची, जो बेतल भी कहलाता है, और लूज के दक्षिणी ओर से होते हुए निचले बेथोरोन के दक्षिणी ओर के पहाड़ के पास हो अत्रोत्तार को उतर गई। चौदह फिर पश्चिमी सीमा मुड़ के बेथोरोन के सामने और उसके दक्षिण की ओर के पहाड़ से होते हुए किर्यतबाल नामक यहूदियों के एक नगर पर निकली, जो किर्यत्यारीम भी कहलाता है, पश्चिम की सीमा यही ठहरी। पंद्रह फिर दक्षिण की ओर की सीमा पश्चिम से आरंभ होकर किर्यत्यारीम के सिरे से निकलकर नेप्तोह के सोते पर पहुंची। सोलह और उस पहाड़ के सिरे पर उतरी, जो हिन्नोम के पुत्र की तराई के सामने और रपाइम नामक तराई के उत्तरी ओर है। वहां से वह हिन्नोम की तराई में, अर्थात यबूस के दक्षिणी ओर होकर एनरोगेल को उतरी। सत्रह वहां से वह उत्तर की ओर मुड़कर एनशेमेश को निकलकर उस गलीलोत की ओर गई, जो अदुम्मीम की चढ़ाई के सामने है। फिर वहां से यह रूबेन के पुत्र बोहन के पत्थर तक उतर गई। अठारह वहां से वह उत्तर की ओर जाकर अराबा के सामने के पहाड़ की ओर से होते हुए अराबा को उतरी। उन्नीस वहां से वह सीमा बेथोगला के उत्तरी ओर से जाकर खारे ताल के उत्तर ओर के कोल में यरदन के मुहाने पर निकली, दक्षिण की सीमा यही ठहरी। बीस और पूर्व की ओर की सीमा यरदन ही ठहरी। बिन्यामीनियों का भाग चारों ओर की सीमाओं सहित उनके कुलों के अनुसार यही ठहरा। इक्कीस बिन्यामीनियों के गोत्र को उनके कुलों के अनुसार ये नगर मिले, अर्थात यरीहो, बेथोगला, एमेक्कसीस, बाईस बेतराबा, समारम, बेतल, तेईस अब्बीम, पारा, ओप्रा, चौबीस कपरम्मोनी, ओप्रनी और गेबा, ये बारह नगर और इनके गांव मिले। पच्चीस फिर गिबोन, रामा, बेरोत, छब्बीस मिस्पे, कपीरा, मोसा, सत्ताईस रेकेम, यिरपेल, तरला, अट्ठाईस सेला, एलिप, यबूस जो यरूशलेम भी कहलाता है, गिबत और किर्यत, ये चौदह नगर और इनके गांव उन्हें मिले। बिन्यामीनियों का भाग उनके कुलों के अनुसार यही ठहरा। अध्याय उन्नीस। शिमोन के गोत्र को दिया गया भाग। एक दूसरी चिट्ठी शिमोन के नाम पर, अर्थात शिमोनियों के कुलों के अनुसार उनके गोत्र के नाम पर निकली, और उनका भाग यहूदियों के भाग के बीच में ठहरा। दो उनके भाग में ये नगर हैं, अर्थात बेरशेबा, शेबा, मोलादा, तीन हसरशौल, बाला, असम, चार अल्तोलद, बतूल होरमा, पांच सिकलग, बेतमरकाबोत, हसर शूसा, छह बेतलबात और शारूहिन, ये तेरह नगर और इनके गांव उन्हें मिले। सात फिर एन, रिम्मोन, अतेर और आशान, ये चार नगर गांवों समेत, आठ और बालतबेर जो दक्षिण देश का रामा भी कहलाता है, वहां तक इन नगरों के चारों ओर के सब गांव भी उन्हें मिले। शिमोनियों के गोत्र का भाग उनके कुलों के अनुसार यही ठहरा। नाइन शिमोनियों का भाग तो यहूदियों के अंश में से दिया गया, क्योंकि यहूदियों का भाग उनके लिए बहुत था, इस कारण शिमोनियों का भाग उन्हीं के भाग के बीच ठहरा।
जबूलून के गोत्र को दिया गया भाग। दस तीसरी चिट्ठी जबूलूनियों के कुलों के अनुसार उनके नाम पर निकली और उनके भाग की सीमा सारीद तक पहुंची। ग्यारह और उनकी सीमा पश्चिम की ओर मरला को चढ़कर दब्बेशेत को पहुंची और योकनाम के सामने के नाले तक पहुंच गई। बारह फिर सारीद से वह सूर्योदय की ओर मुड़कर किसलोत-ताबोर की सीमा तक पहुंची और वहां से बढ़ते बढ़ते दाबरत में निकली और यापी की ओर जा निकली। तेरह वहां से वह पूर्व की ओर आगे बढ़कर गथेपेर और इतकासीम को गई और उस रिम्मोन में निकली जो नेआ तक फैला हुआ है। चौदह वहां से वह सीमा उसके उत्तर की ओर से मुड़कर हन्नातोन पर पहुंची और यिप्तहेल की तराई में जा निकली। पंद्रह कत्तात, नहलाल, शिब्रोन, यिदला और बैतलहम, ये बारह नगर उनके गांवों समेत उसी भाग के ठहरे। सोलह जबूलूनियों का भाग उनके कुलों के अनुसार यही ठहरा और उसमें अपने अपने गांवों समेत ये ही नगर हैं। इस्साकार के गोत्र को दिया गया भाग। सत्रह चौथी चिट्ठी इस्साकारियों के कुलों के अनुसार उनके नाम पर निकली। अठारह और उनकी सीमा यिज्रेल, कसुल्लोत, शूनेम, उन्नीस हपारम, शियोन, अनाहरत, बीस रब्बीत, किश्योन, एबेस, इक्कीस रेमेत, एंगन्नीम, एनहदा और बेतपसिस तक पहुंची। बाईस फिर वह सीमा ताबोर, शहसुमा और बेतशेमेश तक पहुंची और उनकी सीमा यरदन नदी पर जा निकली। इस प्रकार उनको सोलह नगर अपने अपने गांवों समेत मिले। तेईस कुलों के अनुसार इस्साकारियों के गोत्र का भाग नगरों और गांवों समेत यही ठहरा। आशेर के गोत्र को दिया गया भाग। चौबीस पांचवी चिट्ठी आशेरियों के गोत्र के कुलों के अनुसार उनके नाम पर निकली। पच्चीस उनकी सीमा में हेलकत, हली, बेतेन, अक्षाप, छब्बीस अलाम्मेलेक, अमाद और मिशाल थे और वह पश्चिम की ओर कामेल तक और शीहोर-लिब्नात तक पहुंची। सत्ताईस फिर वह सूर्योदय की ओर मुड़कर बेतदागोन को गई और जबूलून के भाग तक और यिप्तहेल की तराई से उत्तर की ओर होकर बेतेमेक और नीएल तक पहुंची और उत्तर की ओर जाकर काबुल पर निकली। अट्ठाईस और वह हेब्रोन, रहोब, हम्मोन और काना से होकर बड़े सीदोन को पहुंची। उनतीस वहां से वह सीमा मुड़कर रामा से होते हुए सोर नामक गढ़वाले नगर तक चली गई। फिर सीमा होसा की ओर मुड़कर और अकजीब के पास के देश में होकर समुद्र पर निकली। तीस उमा, अपेक और रहोब भी उनके भाग में ठहरे। इस प्रकार बाईस नगर अपने अपने गांवों समेत उसको मिले। इकतीस कुलों के अनुसार आशेरियों के गोत्र का भाग नगरों और गांवों समेत यही ठहरा। नप्ताली के गोत्र को दिया गया भाग। बत्तीस छठवीं चिट्ठी नप्तालियों के कुलों के अनुसार उनके नाम पर निकली। तैंतीस और उनकी सीमा हेलेप से और सानन्नीम के बांज वृक्ष से, अदामिनेकेब और यबनल से होकर और लक्कूम को जाकर यरदन पर निकली। चौंतीस वहां से वह सीमा पश्चिम की ओर मुड़कर अजनोत-ताबोर को गई और वहां से हुकोक को गई और दक्षिण और जबूलून के भाग तक और पश्चिम की ओर आशेर के भाग तक और सूर्योदय की ओर यहूदा के भाग के पास की यरदन नदी पर पहुंची।
पैंतीस और उनके गढ़वाले नगर ये हैं, अर्थात सिदीम, सेर, हम्मत, रकत, किन्नेरेत, छत्तीस अदामा, रामा, हासोर, सैंतीस केदेश, अद्रेई, इन हसोर, अड़तीस येरोन, मिगदलेल, हुरेम, बेतनाथ और बेतशमिश, ये उन्नीस नगर गांवों समेत उसको मिले। उनतालीस कुलों के अनुसार नप्तालियों के गोत्र का भाग नगरों और उनके गांवों समेत यही ठहरा। दान के गोत्र को दिया गया भाग। चालीस सातवीं चिट्ठी कुलों के अनुसार दानियों के गोत्र के नाम पर निकली। इकतालीस और उनके भाग की सीमा में सोरा, एशताओल, ईशमेश, बयालीस शालबीन, अयालोन, यितला, तैंतालीस एलोन, तिमना, एक्रोन, चौवालीस अलके, गिबतन, बालात, पैंतालीस यहूद, बनेबराक, गत्रिम्मोन, छियालीस मेयकोन और रक्कोन ठहरे और यापो के सामने की सीमा भी उनकी थी। सैंतालीस और दानियों का भाग इससे अधिक हो गया, अर्थात दानी लेशिम पर चढ़कर उससे लड़े और उसे लेकर तलवार से मार डाला और उसको अपने अधिकार में करके उसमें बस गए और अपने मूल पुरुष के नाम पर लेशेम का नाम दान रखा। अड़तालीस कुलों के अनुसार दानियों के गोत्र का भाग नगरों और गांवों समेत यही ठहरा। यहोशू को भी भूभाग मिलना। उनचास जब देश का बांटा जाना सीमाओं के अनुसार पूरा हो गया, तब इसराइलियों ने नून के पुत्र यहोशू को भी अपने बीच में एक भाग दिया। पचास यहोवा के कहने के अनुसार उन्होंने उसको उसका मांगा हुआ नगर दिया। यह एप्रैम के पहाड़ी देश में का तिम्नत सेरह है, और वह उस नगर को बसाकर उसमें रहने लगा। इक्यावन जो जो भाग एलियाजार याजक और नून के पुत्र यहोशू और इसराइलियों के गोत्रों के घरानों के पूर्वजों के मुख्य मुख्य पुरुषों ने शीलो में मिलाप वाले तंबू के द्वार पर यहोवा के सामने चिट्ठी डाल डाल के बांट दिए वे ये ही हैं। इस प्रकार उन्होंने देश विभाजन का काम पूरा किया। अध्याय बीस। शरण नगरों का ठहराया जाना। एक फिर यहोवा ने यहोशू से कहा, तू इस्राएलियों से यह कह, मैंने मूसा के द्वारा तुमसे शरण नगरों की जो चर्चा की थी उसके अनुसार उनको ठहरा लो। तीन जिससे जो कोई भूल से बिना जाने किसी को मार डाले, वह उनमें से किसी में भाग जाए, इसलिए वे नगर खून के पलटा लेने वाले से बचने के लिए तुम्हारे शरण स्थान ठहरे। चार वह उन नगरों में से किसी को भाग जाए और उस नगर के फाटक में से खड़ा होकर उसके पुरनियों को अपना मुकद्दमा कह सुनाए, और वे उसको अपने नगर में अपने पास टिका लें और उसे कोई स्थान दें जिसमें वह उनके साथ रहे। पांच और यदि खून का पलटा लेने वाला उसका पीछा करे, तो वे ये जानकर कि उसने अपने पड़ोसी को बिना जाने और पहले उससे बिना बैर रखे मारा, उस खूनी को उसके हाथ में न दें। छह और जब तक वह मंडली के सामने न्याय के लिए खड़ा न हो और जब तक उन दिनों का महायाजक न मर जाए, तब तक वह उसी नगर में रहे। उसके बाद वह खूनी अपने नगर को लौटकर जिससे वह भाग आया हो अपने घर में फिर रहने पाए। सात अतः उन्होंने नप्ताली के पहाड़ी देश में गलील के केदेश को और एप्रैम के पहाड़ी देश में शेकेम को और यहूदा के पहाड़ी देश में किर्यतर्बा को, जो हेब्रोन भी कहलाता है, पवित्र ठहराया।
आठ और यरीहो के पास के यरदन के पूर्व की ओर उन्होंने रूबेन के गोत्र के भाग में बेसेर को, जो जंगल में चौरस भूमि पर बसा हुआ है, और गाद के गोत्र के भाग में गिलाद के रामोत को, और मनश्शे के गोत्र के भाग में बाशान के गोलान को ठहराया। नाइन सारे इसराइलियों के लिए और उनके बीच रहने वाले परदेशियों के लिए भी, जो नगर इस मनसा से ठहराए गए कि जो कोई किसी प्राणी को भूल से मार डाले वह उनमें से किसी में भाग जाए, और जब तक न्याय के लिए मंडली के सामने खड़ा न हो, तब तक खून का पलटा लेने वाला उसे मार डालने न पाए, वे ये ही हैं। अध्याय 21। लेवियों को नगरों का दिया जाना। एक तब लेवियों के पूर्वजों के घरानों के मुख्य मुख्य पुरुष एलीआजर याजक और नून के पुत्र यहोशू और इजरायली गोत्रों के पूर्वजों के घरानों के मुख्य मुख्य पुरुषों के पास आकर दो कनान देश के शीलो नगर में कहने लगे, यहोवा ने मूसा के द्वारा हमें बसने के लिए नगर और हमारे पशुओं के लिए उन्हीं नगरों की चराइयां भी देने की आज्ञा दी थी। तीन तब इसराइलियों ने यहोवा के कहने के अनुसार अपने अपने भाग में से लेवियों को चराइयों समेत ये नगर दिए। चार तब कहातियों के कुलों के नाम पर चिट्ठी निकली। इसलिए लेवियों में से हारून याजक के वंश को यहूदी, शिमोन और बिन्यामीन के गोत्रों के भागों में से तेरह नगर मिले। पांच बाकी कहातियों को एप्रैम के गोत्र के कुलों और दान के गोत्र और मनश्शे के आधे गोत्र के भागों में से चिट्ठी डाल डालकर दस नगर दिए गए। छह फिर गेर्शोनियों को इस्साकार के गोत्र के कुलों और आशेर और नप्ताली के गोत्रों के भागों में से और मनश्शे के उस आधे गोत्र के भागों में से भी जो बाशान में था चिट्ठी डाल डालकर तेरह नगर दिए गए। सात कुलों के अनुसार मरारियों को रूबेन, गाद और जबूलून के गोत्रों के भागों में से बारह नगर दिए गए। आठ जो आज्ञा यहोवा ने मूसा के द्वारा दी थी उसके अनुसार इसराइलियों ने लेवियों को चराइयों समेत ये नगर चिट्ठी डाल डालकर दिए। नाइन उन्होंने यहूदियों और शिमोनियों के गोत्रों के भागों में से ये नगर जिनके नाम लिखे हैं दिए। दस ये नगर लेवीय कहाती कुलों में से हारून के वंश के लिए थे, क्योंकि पहली चिट्ठी उन्हीं के नाम पर निकली थी। ग्यारह अर्थात उन्होंने उनको यहूदा के पहाड़ी देश में चारों ओर की चराइयों समेत किर्यत-अर्बा नगर दे दिया, जो अनाक के पिता अरबा के नाम पर कहलाया और हेब्रोन भी कहलाता है। बारह परंतु उस नगर के खेत और उसके गांव उन्होंने यपुन्ने के पुत्र कालेब को उसकी निज भूमि करके दे दिए। तेरह तब उन्होंने हारून याजक के वंश को चराइयों समेत खूनी के शरण नगर हेब्रोन और अपनी अपनी चराइयों समेत लिब्ना, चौदह यत्तीर, एश्तमो, पंद्रह होलोन, दबीर, सोलह युत्ता और बेतशमेश दिए। इस प्रकार उन दोनों गोत्रों के भागों में से नौ नगर दिए गए। सत्रह और बिन्यामीन के गोत्र के भाग में से अपनी अपनी चराइयों समेत ये चार नगर दिए गए, अर्थात गिबोन, गेबा, अठारह अनातोत और अल्मोन। उन्नीस इस प्रकार हारूनवंशी याजकों को तेरह नगर और उनकी चराइयां मिली। बीस फिर बाकी कहाती लेवियों के कुलों के भाग के नगर चिट्ठी डाल डालकर एप्रैम के गोत्र के भाग में से दिए गए।
इक्कीस अर्थात उनको चराइयों समेत एप्रैम के पहाड़ी देश में खूनी के शरण लेने का शकेम नगर दिया गया। फिर अपनी अपनी चराइयों समेत गेजेर, बाईस किबसैम और बेथोरोन, ये चार नगर दिए गए। तेईस और दान के गोत्र के भाग में से अपनी अपनी चराइयों समेत अलके, गिबतन, चौबीस अयालोन और गतरिम्मोन, ये चार नगर दिए गए। पच्चीस और मनश्शे के आधे गोत्र के भाग में से अपनी अपनी चराइयों समेत तानाक और गतरिम्मोन, ये दो नगर दिए गए। छब्बीस इस प्रकार बाकी कहातियों के कुलों के सब नगर चराइयों समेत दस ठहरे। सत्ताईस फिर लेवियों के कुलों में के गेर्शोनियों को मनश्शे के आधे गोत्र के भाग में से अपनी अपनी चराइयों समेत खूनी के शरण नगर बाशान का गोलान और बेशत्रा, ये दो नगर दिए गए। अट्ठाईस और इस्साकार के गोत्र के भाग में से अपनी अपनी चराइयों समेत किश्योन, दाबरत, उनतीस यरमूत और एंगन्नीम, ये चार नगर दिए गए। तीस और आशेर के गोत्र के भाग में से अपनी अपनी चराइयों समेत मिशाल, अब्दोन, इकतीस हेलकात और रहोब, ये चार नगर दिए गए। बत्तीस और नप्ताली के गोत्र के भाग में से अपनी अपनी चराइयों समेत खूनी के शरण नगर गलील का केदेश, फिर हम्मोतदोर और करतान, ये तीन नगर दिए गए। तैंतीस गेर्शोनियों के कुलों के अनुसार उनके सब नगर अपनी अपनी चराइयों समेत तेरह ठहरे। चौंतीस फिर बाकी लेवियों अर्थात मरारियों के कुलों को जबूलून के गोत्र के भाग में से अपनी अपनी चराइयों समेत योकनाम, करता, पैंतीस दिमना और नहलाल, ये चार नगर दिए गए। छत्तीस और रूबेन के गोत्र के भाग में से अपनी अपनी चराइयों समेत बेसेर, यहसा, सैंतीस कदेमोत और मेपात, ये चार नगर दिए गए। अड़तीस और गाद के गोत्र के भाग में से अपनी अपनी चराइयों समेत खूनी के शरण नगर गिलाद में का रामोत, फिर महनैम, उनतालीस हेशबोन और याजेर, जो सब मिलाकर चार नगर हैं, दिए गए। चालीस लेवियों के बाकी कुलों अर्थात मरारियों के कुलों के अनुसार उनके सब नगर यही ठहरे। इस प्रकार उनको बारह नगर चिट्ठी डाल डालकर दिए गए। इकतालीस इसराइलियों की निज भूमि के बीच लेवियों के सब नगर अपनी अपनी चराइयों समेत अड़तालीस ठहरे। बयालीस ये सब नगर अपने अपने चारों ओर की चराइयों के साथ ठहरे। इन सब नगरों की यही दशा थी। इसराइलियों का कनान देश पर पूर्ण अधिकार। तैंतालीस इस प्रकार यहोवा ने इसराइलियों को वह सारा देश दिया, जिसे उसने उनके पूर्वजों से शपथ खाकर देने को कहा था, और वे उसके अधिकारी होकर उसमें बस गए। चौवालीस और यहोवा ने उन सब बातों के अनुसार, जो उसने उनके पूर्वजों से शपथ खाकर कही थी, उन्हें चारों ओर से विश्राम दिया, और उनके शत्रुओं में से कोई भी उनके सामने टिक न सका। यहोवा ने उन सबों को उनके वश में कर दिया। पैंतालीस जितनी भलाई की बातें यहोवा ने इसराइल के घराने से कही थी, उनमें से कोई बात भी न छूटी, सबकी सब पूरी हुई।
अध्याय बाईस। पूर्व में बसे गोत्रों को घर वापस जाने की अनुमति। एक उस समय यहोशू ने रूबेनियों, गादियों और मनश्शे के आधे गोत्रियों को बुलवाकर कहा, टू जो जो आज्ञा यहोवा के दास मूसा ने तुम्हें दी थी वे सब तुमने मानी है, और जो जो आज्ञा मैंने तुम्हें दी है उन सबों को भी तुमने माना है। तीन तुमने अपने भाइयों को इतने दिनों में आज के दिन तक नहीं छोड़ा, परंतु अपने परमेश्वर यहोवा की आज्ञा तुमने चौकसी से मानी है। चार और अब तुम्हारे परमेश्वर यहोवा ने तुम्हारे भाइयों को अपने वचन के अनुसार विश्राम दिया है, इसलिए अब तुम लौटकर अपने अपने डेरों को और अपनी निज भूमि में, जिसे यहोवा के दास मूसा ने यरदन पार तुम्हें दिया है, चले जाओ। पाँच केवल इस बात की पूरी चौकसी करना कि जो जो आज्ञा और व्यवस्था यहोवा के दास मूसा ने तुमको दी है उसको मानकर अपने परमेश्वर यहोवा से प्रेम रखो, उसके सारे मार्गों पर चलो, उसकी आज्ञाएँ मानो, उसकी भक्ति में लवलीन रहो और अपने सारे मन और सारे प्राण से उसकी सेवा करो। छह तब यहोशू ने उन्हें आशीर्वाद देकर विदा किया और वे अपने अपने डेरे को चले गए। सात मनश्शे के आधे गोत्रियों को मूसा ने बाशान में भाग दिया था, परंतु दूसरे आधे गोत्र को यहोशू ने उनके भाइयों के बीच यरदन के पश्चिम की ओर भाग दिया। उनको जब यहोशू ने विदा किया कि अपने अपने डेरे को जाएं, आठ तब उनको भी आशीर्वाद देकर कहा, बहुत से पशु और चांदी, सोना, पीतल, लोहा और बहुत से वस्त्र और बहुत धन संपत्ति लिए हुए अपने अपने डेरे को लौट जाओ और अपने शत्रुओं की लूट की संपत्ति को अपने भाइयों के संग बांट लेना। नाइन तब रूबेनी, गादी और मनश्शे के आधे गोत्री इस्राएलियों के पास से, अर्थात कनान देश के शीलो नगर से, अपनी गिलाद नामक निज भूमि में, जो मूसा के द्वारा दी गई यहोवा की आज्ञा के अनुसार उनकी निज भूमि हो गई थी, जाने के विचार से लौट गए। यरदन के किनारे वेदी की स्थापना। दस जब रूबेनी, गादी और मनश्शे के आधे गोत्री यरदन की उस तराई में पहुँचे जो कनान देश में है, तब उन्होंने वहाँ देखने योग्य एक बड़ी वेदी बनाई। ग्यारह और इसका समाचार इस्राएलियों के सुनने में आया कि रूबेनियों, गादियों और मनश्शे के आधे गोत्रियों ने कनान देश के सामने यरदन की तराई में, अर्थात उसके उस पार जो इस्राएलियों का है, एक वेदी बनाई है। बारह जब इस्राएलियों ने ये सुना, तब इस्राएलियों की सारी मंडली उनसे लड़ने के लिए चढ़ाई करने को शीलो में इकट्ठी हुई। तेरह तब इस्राएलियों ने रूबेनियों, गादियों और मनश्शे के आधे गोत्रियों के पास गिलाद देश में एलीआजर याजक के पुत्र पीनहास को, चौदह और उसके संग दस प्रधानों को, अर्थात इस्राएल के एक एक गोत्र में से पूर्वजों के घरानों के एक एक प्रधान को भेजा, और वे इस्राएल के हजारों में अपने अपने पूर्वजों के घरानों के मुख्य पुरुष थे। पंद्रहवें गिलाद देश में रूबेनियों, गादियों और मनश्शे के आधे गोत्रियों के पास जाकर कहने लगे, सोलह यहोवा की सारी मंडली यह कहती है, तुमने इस्राएल के परमेश्वर यहोवा का ये कैसा विश्वासघात किया, आज जो तुमने एक वेदी बना ली है, इसमें तुमने उसके पीछे चलना छोड़कर उसके विरुद्ध आज बलवा किया है।
सत्रह सुनो, पो के विषय का अधर्म हमारे लिए कुछ कम था, यद्यपि यहोवा की मंडली को भारी दंड मिला तो भी आज के दिन तक हम उस अधर्म से शुद्ध नहीं हुए। क्या वह तुम्हारी दृष्टि में एक छोटी बात है? अठारह कि आज तुम यहोवा को त्याग कर उसके पीछे चलना छोड़ देते हो। आज तुम यहोवा से फिर जाते हो, और कल वह इसराइल की सारी मंडली से क्रोधित होगा। उन्नीस परंतु यदि तुम्हारी निज भूमि अशुद्ध हो, तो पार आकर यहोवा की निज भूमि में, जहाँ यहोवा का निवास रहता है, हम लोगों के बीच में अपनी अपनी निज भूमि कर लो, परंतु हमारे परमेश्वर यहोवा की वेदी को छोड़ और कोई वेदी बनाकर न तो यहोवा से बलवा करो, और न हमसे। बीस देखो, जब जेरह के पुत्र आकान ने अर्पण की हुई वस्तु के विषय में विश्वासघात किया, तब क्या यहोवा का कोप इसराइल की पूरी मंडली पर न भड़का? और उस पुरुष के अधर्म का प्राणदंड अकेले उसी को नहीं मिला। इक्कीस तब रूबेनियों, गादियों और मनश्शे के आधे गोत्रियों ने इसराइल के हजारों के मुख्य पुरुषों को यह उत्तर दिया। बाईस यहोवा जो ईश्वरों का परमेश्वर है, ईश्वरों का परमेश्वर यहोवा इसको जानता है, और इजरायली भी इसे जान लेंगे कि यदि यहोवा से फिरके या उसका विश्वासघात करके हमने ये काम किया हो, तो तू आज हमको जीवित न छोड़। तेईस यदि आज के दिन हमने वेदी को इसलिए बनाया हो कि यहोवा के पीछे चलना छोड़ दे, या इसलिए कि उस पर होमबलि, अन्नबलि या मेलबलि चढ़ाएं, तो यहोवा आप इसका हिसाब ले। चौबीस परंतु हमने इसी विचार और मनसा से ये किया है कि कहीं भविष्य में तुम्हारी संतान हमारी संतान से यह न कहने लगे, तुमको इसराइल के परमेश्वर यहोवा से क्या काम। पच्चीस क्योंकि हे रूबेनियों, हे गादियों, यहोवा ने जो हमारे और तुम्हारे बीच में यरदन को सीमा ठहरा दिया है, इसलिए यहोवा में तुम्हारा कोई भाग नहीं है। ऐसा कहकर तुम्हारी संतान हमारी संतान में से यहोवा का भय छुड़ा देगी। छब्बीस इसलिए हमने कहा, आओ हम अपने लिए एक वेदी बना लें, वह होमबलि या मेलबलि के लिए नहीं। सत्ताईस परंतु इसलिए कि हमारे और तुम्हारे और हमारे बाद हमारे और तुम्हारे वंश के बीच में साक्षी का काम दे, इसलिए कि हम होमबलि, मेलबलि और बलिदान चढ़ाकर यहोवा के सम्मुख उसकी उपासना करें, और भविष्य में तुम्हारी संतान हमारी संतान से यह न कहने पाए कि यहोवा में तुम्हारा कोई भाग नहीं। अट्ठाईस इसलिए हमने कहा, जब वे लोग भविष्य में हमसे या हमारे वंश से यूं कहने लगे, तब हम उनसे कहेंगे कि यहोवा के वेदी के नमूने पर बनी हुई इस वेदी को देखो, जिसे हमारे पुरखाओं ने होमबलि या मेलबलि के लिए नहीं बनाया, परंतु इसलिए बनाया था कि हमारे और तुम्हारे बीच में साक्षी का काम दे। उनतीस ये हमसे दूर रहे कि यहोवा से फिरकर आज उसके पीछे चलना छोड़ दे, और अपने परमेश्वर यहोवा की उस वेदी को छोड़कर जो उसके निवास के सामने है होमबलि और अन्नबलि या मेलबलि के लिए दूसरी वेदी बनाएं। तीस रूबेनियों, गादियों और मनश्शे के आधे गोत्रियों की इन बातों को सुनकर पीनहास याजक और उसके संग मंडली के प्रधान, जो इसराइल के हजारों के मुख्य पुरुष थे, वे अति प्रसन्न हुए।
इकतीस और एलियाजार याजक के पुत्र पीनहास ने रूबेनियों, गादियों और मनश्शेइयों से कहा, तुमने जो यहोवा का ऐसा विश्वासघात नहीं किया, इससे आज हमने ये जान लिया कि यहोवा हमारे बीच में है, और तुम लोगों ने इस्राएलियों को यहोवा के हाथ से बचाया है। बत्तीस तब एलियाजार याजक का पुत्र पीनहास प्रधानों समेत रूबेनियों और गादियों के पास से गिलाद होते हुए कनान देश में इस्राएलियों के पास लौट गया, और यह वृतांत उनको कह सुनाया। तैंतीस तब इस्राएली प्रसन्न हुए, और परमेश्वर को धन्य कहा, और रूबेनियों और गादियों से लड़ने और उनके रहने का देश उजाड़ने के लिए चढ़ाई करने की चर्चा फिर न की। चौंतीस और रूबेनियों और गादियों ने ये कहकर, ये वेदी हमारे और उनके मध्य में इस बात की साक्षी ठहरी है कि यहोवा ही परमेश्वर है, उस वेदी का नाम अद रखा। अध्याय तेईस। यहोशू का उपदेश। एक इसके बहुत दिनों के बाद, जब यहोवा ने इस्राएलियों को उनके चारों ओर के शत्रुओं से विश्राम दिया, और यहोशू बूढ़ा और बहुत आयु का हो गया, दो तब यहोशू सब इस्राएलियों को, अर्थात पुरनियों, मुख्य पुरुषों, न्यायियों और सरदारों को बुलवाकर कहने लगा, मैं तो अब बूढ़ा और बहुत आयु का हो गया हूँ। तीन और तुमने देखा है कि तुम्हारे परमेश्वर यहोवा ने तुम्हारे निमित्त इन सब जातियों से क्या क्या किया है, क्योंकि जो तुम्हारी ओर से लड़ता आया है वह तुम्हारा परमेश्वर यहोवा है। चार देखो, मैंने इन बची हुई जातियों को चिट्ठी डाल डालकर तुम्हारे गोत्रों का भाग कर दिया है, और यरदन से लेकर सूर्यास्त की ओर के बड़े समुद्र तक रहने वाली उन सब जातियों को भी ऐसा ही दिया है, जिनको मैंने काट डाला है। पांच और तुम्हारा परमेश्वर यहोवा उनको तुम्हारे सामने से उनके देश से निकाल देगा, और तुम अपने परमेश्वर यहोवा के वचन के अनुसार उनके देश के अधिकारी हो जाओगे। छह इसलिए बहुत हियाव बांधकर, जो कुछ मूसा की व्यवस्था की पुस्तक में लिखा है उसके पूरा करने में चौकसी करना, उससे न तो दाहिने मुड़ना और न बाएं। साथ ही जो जातियां तुम्हारे बीच रह गई हैं इनके बीच न जाना, और न इनके देवताओं के नामों की चर्चा करना, और न उनकी शपथ खिलाना, और न उनकी उपासना करना, और न उनको दंडवत करना। आठ परंतु जैसे आज के दिन तक तुम अपने परमेश्वर यहोवा की भक्ति में लवलीन रहते हो, वैसे ही रहा करना। नाइन यहोवा ने तुम्हारे सामने से बड़ी बड़ी और बलवंत जातियां निकाली हैं, और तुम्हारे सामने आज के दिन तक कोई ठहर नहीं सका। दस तुम में से एक मनुष्य हजार मनुष्यों को भगाएगा, क्योंकि तुम्हारा परमेश्वर यहोवा अपने वचन के अनुसार तुम्हारी ओर से लड़ता है। ग्यारह इसलिए अपने परमेश्वर यहोवा से प्रेम रखने की पूरी चौकसी करना। बारह क्योंकि यदि तुम किसी रीति यहोवा से फिरकर इन जातियों के बाकी लोगों से मिलने लगो जो तुम्हारे बीच बचे हुए रहते हैं, और इनसे ब्याह शादी करके इनके साथ समधियाना रिश्ता जोड़ो, तेरह तो निश्चय जान लो कि आगे को तुम्हारा परमेश्वर यहोवा इन जातियों को तुम्हारे सामने से नहीं निकालेगा, और ये तुम्हारे लिए जाल और फंदे, और तुम्हारे पांजरों के लिए कोड़े, और तुम्हारी आंखों में कांटे ठहरेंगी, और अंत में तुम इस अच्छी भूमि पर से जो तुम्हारे परमेश्वर यहोवा ने तुम्हें दी है नष्ट हो जाओगे।
चौदह, सुनो, मैं तो अब सब संसारियों की गति पर जाने वाला हूँ, और तुम सब अपने अपने हृदय और मन में जानते हो कि जितनी भलाई की बातें हमारे परमेश्वर यहोवा ने हमारे विषय में कही उनमें से एक भी बिना पूरी हुए नहीं रही, वे सब की सब तुम पर घट गई हैं, उनमें से एक भी बिना पूरी हुए नहीं रही। पंद्रह तो जैसे तुम्हारे परमेश्वर यहोवा की कही हुई सब भलाई की बातें तुम पर घटी हैं, वैसे ही यहोवा विपत्ति की सब बातें भी तुम पर लाएगा और तुमको इस अच्छी भूमि के ऊपर से, जिसे तुम्हारे परमेश्वर यहोवा ने तुम्हें दिया है, नष्ट कर डालेगा। सोलह जब तुम उस वाचा का, जिसे तुम्हारे परमेश्वर यहोवा ने तुमको आज्ञा देकर अपने साथ बंधाया है, उल्लंघन करके पराये देवताओं की उपासना और उनको दंडवत करने लगो, तब यहोवा का कोप तुम पर भड़केगा, और तुम इस अच्छे देश में से जिसे उसने तुमको दिया है शीघ्र नष्ट हो जाओगे। अध्याय चौबीस। शकेम में यहोशू का अंतिम आदेश। एक फिर यहोशू ने इस्राएल के सब गोत्रों को शकेम में इकट्ठा किया, और इस्राएल के वृद्ध लोगों और मुख्य पुरुषों और न्यायियों और सरदारों को बुलवाया, और वे परमेश्वर के सामने उपस्थित हुए। दो तब यहोशू ने उन सब लोगों से कहा, इस्राएल का परमेश्वर यहोवा इस प्रकार कहता है, प्राचीन काल में अब्राहम और नाहोर का पिता तेरह आदि तुम्हारे पुरखा परात महान के उस पार रहते हुए दूसरे देवताओं की उपासना करते थे। तीन और मैंने तुम्हारे मूल पुरुष अब्राहम को महान के उस पार से ले आकर कनान देश के सब स्थानों में फिराया और उसका वंश बढ़ाया और उसे इसहाक को दिया। चार फिर मैंने इसहाक को याकूब और एसाव दिया और एसाव को मैंने सेर नामक पहाड़ी देश दिया कि वह उसका अधिकारी हो, परंतु याकूब बेटों पोतों समेत मिस्र को गया। पांच फिर मैंने मूसा और हारून को भेजकर उन सब कामों के द्वारा जो मैंने मिस्र में किए, उस देश को मारा और उसके बाद तुमको निकाल लाया। छह और मैं तुम्हारे पुरखाओं को मिस्र में से निकाल लाया, और तुम समुद्र के पास पहुंचे, और मिस्रियों ने रथ और सवारों को संग लेकर लाल समुद्र तक तुम्हारा पीछा किया। सात और जब तुमने यहोवा की दुहाई दी तब उसने तुम्हारे और मिस्रियों के बीच में अंधियारा कर दिया, और उन पर समुद्र को बहाकर उनको डुबा दिया, और जो कुछ मैंने मिस्र में किया उसे तुम लोगों ने अपनी आंखों से देखा, फिर तुम बहुत दिन तक जंगल में रहे। आठ तब मैं तुमको उन एमोरियों के देश में ले आया, जो यरदन के उस पार बसे थे, और वे तुमसे लड़े, और मैंने उन्हें तुम्हारे वश में कर दिया, और तुम उनके देश के अधिकारी हो गए, और मैंने उनका तुम्हारे सामने से सत्यानाश कर डाला। नाइन फिर मोआब के राजा सिप्पोर का पुत्र बालाक उठकर इसराइल से लड़ा, और तुम्हें शाप देने के लिए बोर के पुत्र बिलाम को बुलवा भेजा। दस परंतु मैंने बिलाम की नहीं सुनी, वह तुमको आशीष ही आशीष देता गया, इस प्रकार मैंने तुमको उसके हाथ से बचाया। ग्यारह तब तुम यरदन पार होकर यरीहो के पास आए, और जब यरीहो के लोग और एमोरी, परिज्जी, कनानी, हित्ती, गिरगाशी, हिब्बी और यबूसी तुमसे लड़े, तब मैंने उन्हें तुम्हारे वश में कर दिया।
बारह और मैंने तुम्हारे आगे बर्रों को भेजा, और उन्होंने एमोरियों के दोनों राजाओं को तुम्हारे सामने से भगा दिया। देखो, ये तुम्हारी तलवार या धनुष का काम नहीं हुआ। तेरह फिर मैंने तुम्हें ऐसा देश दिया जिसमें तुमने परिश्रम न किया था, और ऐसे नगर भी दिए हैं जिन्हें तुमने न बसाया था, और तुम उनमें बसे हो, और जिन दाख और जैतून के बगीचों के फल तुम खाते हो उन्हें तुमने नहीं लगाया था। फोर्टीन इसलिए अब यहोवा का भय मानकर उसकी सेवा खराई और सच्चाई से करो, और जिन देवताओं की सेवा तुम्हारे पुरखा महान के उस पार और मिस्र में करते थे, उन्हें दूर करके यहोवा की सेवा करो। पंद्रह और यदि यहोवा की सेवा करनी तुम्हें बुरी लगे, तो आज चुन लो कि तुम किसकी सेवा करोगे, चाहे उन देवताओं की जिनकी सेवा तुम्हारे पुरखा महान के उस पार करते थे, और चाहे एमोरियों के देवताओं की सेवा करो जिनके देश में तुम रहते हो, परंतु मैं तो अपने घराने समेत यहोवा ही की सेवा नित करूंगा। सोलह तब लोगों ने उत्तर दिया, यहोवा को त्याग कर दूसरे देवताओं की सेवा करनी हमसे दूर रहे। सत्रह क्योंकि हमारा परमेश्वर यहोवा वही है जो हमको और हमारे पुरखाओं को दासत्व के घर, अर्थात मिस्र देश से निकाल ले आया, और हमारे देखते देखते बड़े बड़े आश्चर्यकर्म किए, और जिस मार्ग पर और जितनी जातियों के मध्य में से हम चले आते थे उनसे हमारी रक्षा की। अठारह और हमारे सामने से इस देश में रहने वाली एमोरी आदि सब जातियों को निकाल दिया है, इसलिए हम भी यहोवा की सेवा करेंगे, क्योंकि हमारा परमेश्वर वही है। उन्नीस यहोशू ने लोगों से कहा, तुमसे यहोवा की सेवा नहीं हो सकती, क्योंकि वह पवित्र परमेश्वर है, वह जलन रखने वाला ईश्वर है, वह तुम्हारे अपराध और पाप क्षमा न करेगा। बीस यदि तुम यहोवा को त्याग कर पराए देवताओं की सेवा करने लगोगे, तो यद्यपि वह तुम्हारा भला करता आया है तो भी वह फिर कर तुम्हारी हानि करेगा, और तुम्हारा अंत भी कर डालेगा। इक्कीस लोगों ने यहोशू से कहा, नहीं, हम यहोवा ही की सेवा करेंगे। बाईस यहोशू ने लोगों से कहा, तुम आप ही अपने साक्षी हो कि तुमने यहोवा की सेवा करनी चुन ली है। उन्होंने कहा, हाँ, हम साक्षी हैं। तेईस यहोशू ने कहा, अपने बीच में से पराए देवताओं को दूर करके अपना अपना मन इस्राएल के परमेश्वर यहोवा की ओर लगाओ। चौबीस लोगों ने यहोशू से कहा, हम तो अपने परमेश्वर यहोवा ही की सेवा करेंगे, और उसी की बात मानेंगे। पच्चीस तब यहोशू ने उसी दिन उन लोगों से वाचा बंधाए, और शकेम में उनके लिए विधि और नियम ठहराए। छब्बीस ये सारा वृतांत यहोशू ने परमेश्वर की व्यवस्था की पुस्तक में लिख दिया, और एक बड़ा पत्थर चुनकर वहां उस बांज वृक्ष के तले खड़ा किया, जो यहोवा के पवित्र स्थान में था। सत्ताईस तब यहोशू ने सब लोगों से कहा, सुनो, ये पत्थर हम लोगों का साक्षी रहेगा, क्योंकि जितने वचन यहोवा ने हमसे कहे हैं उन्हें इसने सुना है, इसलिए ये तुम्हारा साक्षी रहेगा, ऐसा न हो कि तुम अपने परमेश्वर से मुकर जाओ। अट्ठाईस तब यहोशू ने लोगों को अपने अपने निज भाग पर जाने के लिए विदा किया।
यहोशू और एलियाजार की मृत्यु। उनतीस इन बातों के बाद यहोवा का दास, नून का पुत्र यहोशू, 110 वर्ष का होकर मर गया। तीस और उसको तिम्नत सेरह में, जो एप्रैम के पहाड़ी देश में गाश नामक पहाड़ के उत्तर में है, उसी के भाग में मिट्टी दी गई। इकतीस यहोशू के जीवन भर, और जो वृद्ध लोग यहोशू के मरने के बाद जीवित रहे और जानते थे कि यहोवा ने इस्राएल के लिए कैसे कैसे काम किए थे, उनके भी जीवन भर इस्राएली यहोवा ही की सेवा करते रहे। बत्तीस फिर यूसुफ की हड्डियां जिन्हें इस्राएली मिस्र से ले आए थे वे शकेम की भूमि के उस भाग में गाड़ी गईं, जिसे याकूब ने शकेम के पिता हमोर के पुत्रों से एक सौ चांदी के सिक्कों में मोल लिया था, इसलिए वह यूसुफ की संतान का निज भाग हो गया। तैंतीस हारून का पुत्र एलियाजार भी मर गया, और उसको एप्रैम के पहाड़ी देश में उस पहाड़ी पर मिट्टी दी गई, जो उसके पुत्र पीनहास के नाम पर गिबत पीनहास कहलाती है और उसको दे दी गई थी।